So hello everyone, welcome back to your own channel Ozone Classes. मेरा नाम है Vipin Kumar Sharma and I am your biology mentor at this particular platform. So here in this video, मैं आज झूठ नहीं बोलूंगा, लेकिन ये मेरी लाइफ की I think सबसे ज्यादा बेस्ट वीडियो होने वाली है, because मैंने आज तक किसी भी वीडियो पे इतना टाइम इन्वेस्ट नहीं किया है कंटेंट बनाने में। मैंने कोशिश किया है कि मैं आपको NCERT का एक एक रेफरेंस, एक एक लाइन, एक एक वर्ड पकड़ के बताऊं कि ये पास्ट ईयर में कहां से पूछा गया है। 2019 के पेपर को डिकोड करने की हमने बात की थी, because मैंने एक वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने आपको बताया कितने क्वेश्चन रिपीट होते हैं एग्जैक्टली NEET में। आपको वीडियो बहुत पसंद आई and you requested me to make a video जहां पर मैं डिकोड करूं 2019 के पेपर को। आज मैं आपको word to word, line to line काफी सारे रेफरेंसेस देने वाला हूं। इस वीडियो को बनाने में बहुत मेहनत लगी है, तो अगर आपको एंड में एक रियल कंक्लूजन मिले और आपको अगर लगता है कि ये बंदा डिजर्व करता है ज्यादा सब्सक्राइबर, तो इस वीडियो को शेयर करना, अदरवाइज डिसलाइक भी करके जाना और अनसब्सक्राइब भी करके जाना। लेकिन आज इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि मैं ना सिर्फ आपको यह बताने वाला हूं कि कितने क्वेश्चन NCERT से आते हैं, मैं आपको एग्जामिनर का माइंडसेट भी बताने वाला हूं। काफी सारी ऐसी चीजें हैं जो मैंने इस वीडियो को बनाते टाइम एनालाइज की हैं और बुलेट पॉइंट के फॉर्म्स में नोट की हैं। यानी कि अगर आप उन चीजों पे ध्यान रखते हो, उन चीजों को मद्देनजर रखते हुए अगर आप अपनी प्रिपरेशन करते हो, क्योंकि सब कुछ आपके सामने होने वाला है। आज एक एक वर्ड मैं आपको बताऊंगा कहां कहां से आया है, किस तरीके से घुमा कर आया है और किस तरीके से क्वेश्चन जो आप सोचते हो आउट ऑफ NCERT है वो भी कई बार NCERT से होता है। तो उन चीजों को हम लोग आज डिकोड करेंगे और एक सिंपल स्ट्रेटेजी को ऑप्ट करते हुए 2019 का पूरा पेपर सॉल्व करेंगे। प्लीज मेक श्योर आप पूरा देखो, और अगर आप सिर्फ ये जानने आए हो कि कितने क्वेश्चन आते हैं तो आप टाइम वेस्ट मत करो यार। एंड के 5 मिनट में टू एक्स स्पीड पे करके देखो, मैं आपको पूरा का पूरा एनालिसिस एंड के 5 मिनट में बता दूंगा। और अगर आप एग्जामिनर के माइंडसेट को समझना चाहते हैं तो प्लीज मेक श्योर आप इस वीडियो को पूरा देखें, because genuinely content पर बहुत मेहनत हुई है। 2 दिनों से मैंने कुछ नहीं किया, सिर्फ इसी पे लगा हुआ था मैं, और एक एक वर्ड एक एक लाइन पकड़ पकड़ कर लेकर आया हूं जितनी भी सोर्सेज थी मेरे पास से। सो प्लीज मेक श्योर कि पूरा देखो, because काफी सारी चीजें मैं आपको बीच में बताता हुआ चलूंगा कि इस क्वेश्चन को कैसे इंटरप्रेट किया जाना चाहिए और किस तरीके से अगली साल मॉडिफाई होकर आ सकता है, या फिर variety of things. So let's do it guys, और बहुत मजा आने वाला है आज की वीडियो में। सो I really hope कि आप में से काफी लोग इसे एंजॉय करें। सो, सबसे पहले गाइज, अगर आपको इस पेपर की पीडीएफ चाहिए या फिर आपको कोई भी अगर क्वेरी होती है या फिर अगर आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप मुझे टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। ozone classes नाम का हमारा Telegram Channel है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसी टेलीग्राम के नीचे एक और लिंक होगा जो कि मेरे नए चैनल का है, जिसका नाम है नर्चरिंग ब्रेन्स। प्लीज उस चैनल को भी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे साथ जुड़ जाइए। और Instagram पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, Vipin Sharma biology is my Instagram handle. अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे और एंड में ही कोई बात करेंगे हम लोग। Question number 1, which of the following cell organelles is present in highest number in the secretory cells? यानी secretory cells में इनमें से कौन सी ऑर्गेनेल हाईएस्ट नंबर में होती है? आपको आंसर पता है गोल्जी, क्योंकि ये आपका डायरेक्टली NCERT में दिया हुआ है, पेज नंबर 134 पे इसका रेफरेंस है। तो आप लोग NCERT जब सेल बायोलॉजी जाकर सर्च करेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि प्रोटीन जो है बेसिकली आपका एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, हेल्प करता है उसमें। ओके, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है वो प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो होता है वो स्टेरॉइड और लिपिड सिंथेसिस में हेल्प करता है। माइटोकॉन्ड्रिया आपका एनर्जी जनरेशन में, और लाइसोसोम एक डिग्रेडेटिव ऑर्गेनेली है जिसके अंदर आपके हाइड्रोलिटिक एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। तो ऑप्शन 2 आप एलिमिनेशन से भी निकाल सकते थे, अदरवाइज आपका डायरेक्टली टेक्स्ट में दिया हुआ है तो आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है। Question number 2, so this is directly from NCERT. ये जो भी कटआउट्स मैंने लगा रखे हैं सारे NCERT के हैं, तो आप NCERT में जाओगे आपको एग्जैक्टली ये सेम पैराग्राफ वहां पर मिलेगा। NCERT पेज नंबर 134 से क्वेश्चन था, तो एक में से एक क्वेश्चन अभी तक NCERT से आया है। Question number 2, non membranous nucleoplasmic structure in nucleus are site of active synthesis of. तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो न्यूक्लियोलस की बात की गई है और न्यूक्लियोलस को बोला गया है स्फेरिकल स्ट्रक्चर, जो कि आपका दिया हुआ है क्वेश्चन में ही। ओके, और यहां पर जो है not a membrane bound structure, यानी ये क्वेश्चन में आपको दिया गया था नॉन मेम्ब्रेनस, तो ये बात भी बिल्कुल ठीक है, यानी हम न्यूक्लियोलस तक पहुंच चुके हैं। ये किस चीज के लिए सिंथेसिस करता है आपका राइबोसोमल आरएनए की, that is rRNA की। तो ये क्वेश्चन आपका एज इट इज NCERT से उठाया हुआ है, पेज नंबर 138 सेल बायोलॉजी, आपका क्वेश्चन नंबर 2, दो में से दो आपके NCERT से हैं। Question number 3, which of the following nucleic acid is present in the organisms having 70S ribosomes only? यहां पर एक वर्ड आया है ओनली, यानी कि यहां पर यूकैरियोट्स की बात नहीं हो रही है, बिकॉज यहां पर सिर्फ उन ऑर्गेनिजम्स की बात होगी जिनमें सिर्फ और सिर्फ 70S ribosome पाया जाता है। तो यहां पर मैंने एक you know option लिया है सेल बायोलॉजी से, एक स्टेटमेंट लिया है कि प्रोकैरियोट में सिर्फ और सिर्फ 70S ribosome होते हैं, तो ये बिल्कुल सही बात है। तो यहां से हमें इस स्टेटमेंट से पता लग गया कि हमें प्रोकैरियोट की बात करनी है। फिर हम सेल बायोलॉजी में प्रोकैरियोट में जाएंगे और अगर आप प्रोकैरियोट में जाओगे तो आपको पता लगेगा कि नेकेड जेनेटिक मटेरियल होता है, तो यहां पर हमें ये वर्ड बिल्कुल सही मिल गया। और डबल स्टैंडर्ड आपका न्यूक्लियोइड प्रेजेंट होता है, सर्कुलर न्यूक्लियोइड, वो वर्ड भी आपको यहां से मिल जाएगा। ओके, और यहां पर एक और स्टेटमेंट है कि एक्सेप्ट राइबोसोम कोई भी ऑर्गेनेल आपकी प्रोकैरियोट में नहीं प्रेजेंट होती और वो राइबोसोम सिर्फ और सिर्फ 70S होता है। यानी क्वेश्चन को जस्टिफाई करने के लिए आपको इन दो पैराग्राफ्स की नॉलेज होनी चाहिए थी और आंसर देने के लिए आपको इस पैराग्राफ की नॉलेज होनी चाहिए थी। तीनों जो पैराग्राफ हैं आपके पेज नंबर 128, 129 पे दिए गए हैं, यानी कि आपको लिंक करके चलना था। एग्जामिनर ने जो क्वेश्चन बनाया है यहां पर जिन पैराग्राफ्स को लिंक किया हुआ है वो एक ही चैप्टर के लगातार दो कंसेक्यूटिव पेजेस से आए हुए हैं और ऐसा आपको मैं काफी जगह दिखाऊंगा। यानी एक चैप्टर से जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो आजू बाजू के पेजेस से ही आते हैं, एक you know particular order में क्वेश्चन आए हुए हैं पेपर में, वो मैं आपको बताऊंगा। तो तीनों के तीनों स्टेटमेंट हमने NCERT में डिकोड कर ली हैं, तो तीन के तीन क्वेश्चन अभी तक NCERT से हैं। Question number 4, after meiosis 1 resultant daughter cell में कितना डीएनए का कंटेंट होगा? प्लॉइडी की बात नहीं हो रही, कंटेंट की बात हो रही है, क्योंकि यहां पर अमाउंट ऑफ डीएनए पूछा गया है चारों के चारों ऑप्शंस में। अब नीचे NCERT की एक स्टेटमेंट है कि मियोसिस 1 में आपका एस फेज में सबसे पहले जो आपका डीएनए कंटेंट है वो डुप्लीकेट हो जाता है। और आपको एक और NCERT में स्टेटमेंट मिल जाएगी कि मियोसिस वन आपका रिडक्शनल डिवीजन होता है, ये तो सबको ही पता है। तो पहले अगर कंटेंट आपका डबल हुआ, समझ लो पहले आपका कंटेंट था two C in a diploid cell, पहले आपका अगर टू सी कंटेंट था तो उसके बाद क्या हुआ, ये जब आपका डुप्लीकेट होगा, ओके, आपका एस फेज में जब डीएनए रेप्लिकेशन होगी तो ये कंटेंट आपका फोर सी हो जाएगा, और उसके बाद रिडक्शनल डिवीजन में जब कंटेंट आधा होगा तो ये दोबारा से इस जगह पर पहुंच जाएगा, यानी हैप्लॉइड गैमेट में जितना कंटेंट होना चाहिए उससे डबल कंटेंट आपको देखने को मिलेगा। यहां पर आपको NCERT की दो स्टेटमेंट को यूटिलाइज करना था, एक ये कि आपका एस फेज में डीएनए डुप्लीकेट होगा और दूसरा ये कि meiosis is the reductional division, तो यहां पर कंटेंट बाद में हाफ भी हो जाएगा। अगर ये दो स्टेटमेंट आप NCERT से पढ़ के जाते तो ये क्वेश्चन आप लोग आसानी से कर देते। Four out of four are from NCERT. Now इनमें से कौन सा ऑर्गेनिक कंपाउंड लेसिथिन बनाता है? अब NCERT में एक इमेज दी हुई है लेसिथिन की और उसके ब्रैकेट में, यानी ब्रैकेट में लेसिथिन लिखा हुआ है और बगल में लिखा हुआ है फॉस्फोलिपिड विद डायग्राम। ये क्वेश्चन है, ये डायग्राम NCERT बायोमोलिक्यूल से ही उठाया हुआ है, यानी लेसिथिन एक फॉस्फोलिपिड है। ये तो डायग्राम ओरिएंटेड क्वेश्चन आ गया डायरेक्टली, आपको बस स्टेटमेंट के फॉर्म में पूछ लिया। So five out of five questions are from NCERT till now. Main difference between active and passive transport, इसके बारे में आपका पूरा का पूरा आर्टिकल है transportation in plants, that is eleventh chapter of NCERT, okay, eleventh class का ही। वहां पर ये टेबल जो है ये हर चीज को समराइज करता है और यहां पर अगर आप देखोगे तो आपको पता लग जाएगा कि कंसंट्रेशन ग्रेडियंट की जरूरत कहां पर है, आपको बेसिकली एटीपी की जरूरत कहां पे है, उस हिसाब से आप ऑप्शन को मार्क कर सकते हो। और ये वाला आपका डायरेक्टली NCERT से स्टेटमेंट की स्टेटमेंट उठा रखी है, तो आपको एक्टिव और पैसिव में यहां पर जस्ट कंपैरिजन करना था। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवन। अब इस क्वेश्चन को तुम लोग देखना, बहुत सारी जगह से स्टेटमेंट्स उठाई हुई हैं। जैसे रेनिन जो है ये किससे मैच होगा, तो रेनिन जो है ये किससे मैच होगा, देखो renin is the proteolytic enzyme जो कि मिल्क प्रोटीन से रिलेटेड है, तो रेनिन आपका मिल्क प्रोटीन से रिलेटेड हो गया, ये स्टेटमेंट आपकी NCERT की है। फिर ऑक्सिंटिक सेल जो होते हैं ये विटामिन बी वन टू के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं, तो यहां पर ऑक्सिंटिक सेल है ये विटामिन बी वन टू के साथ लिंक हो जाएगा। ये अगली स्टेटमेंट है कि ट्रिप्सिनोजन की एक्टिवेशन के लिए एंटेरोकाइनेज चाहिए, तो एंटेरोकाइनेज किससे रिलेटेड हो जाएगा, ट्रिप्सिनोजन से रिलेटेड हो जाएगा। चौथा अगर आपको नहीं भी पता तो भी आपको अगर तीन पता है तो चौथा तो आप लोग लिंक कर ही दोगे ना, जाहिर सी बात है। और वैसे भी ये क्वेश्चन भी आपका दिया हुआ है आपकी NCERT में। जब आप डाइजेशन पढ़ते हो तो काफी सारी चीज आती है कि किस आयन का आपका एक्टिव ट्रांसपोर्ट होता है, किस आयन का आपका पैसिव ट्रांसपोर्ट होता है, वहां पर आपका फ्रक्टोज एंड फैसिलिटेटेड ट्रांसपोर्ट साथ साथ दिया हुआ है। यानी कि ये क्वेश्चन की सारी स्टेटमेंट जो थी वो भी आपकी NCERT ओरिएंटेड थी। पेज नंबर 262 पर आपको मिल जाएगा। पेज नंबर जितने भी क्वेश्चन के मैंने आपको बताए हैं वो सारे मैंने कॉर्नर्स में मार्क कर दिए हैं, तो आप लोग जाकर बाकायदा चेक कर सकते हैं कि मैं झूठ बोल रहा हूं या नहीं। वैसे मैं झूठ बोलूंगा ही क्यों, लेकिन तब भी अगर आपको चेक करना है आप लोग NCERT से पूरा पेपर खुद जाकर देख सकते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि क्वाशियोरकोर क्या होता है, तो NCERT में एक नया आर्टिकल ऐड हुआ है प्रोटीन एनर्जी माल न्यूट्रिशन, उसमें आपका क्वाशियोरकोर में साफ बोला गया है protein deficiency Unaccompanied by calorie deficiency, यानी कि यहां पर कैलोरी डेफिशिएंसी नहीं होती, सिर्फ प्रोटीन डेफिशिएंसी होती है। तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी डायरेक्टली डेफिनेशन से उठाकर पूछ ली। 8 out of 8 are from NCERT, क्योंकि नई NCERT का नया आर्टिकल है ये। क्वेश्चन नंबर 9, ये क्वेश्चन देख के मुझे पर्सनली बहुत अजीब लगा क्योंकि ये आपके डायरेक्टली you know headings को उठाकर बनाया गया है कि अगर आप ह्यूमन रिप्रोडक्शन और ऑर्गेनिज्म में जो रिप्रोडक्शन है, यानी फर्स्ट चैप्टर और थर्ड चैप्टर को अगर आप लिंक करते हो तो आप इस क्वेश्चन को आसानी से कर सकते हो। जैसे सबसे पहले आपका गैमेटोजेनेसिस होता है और उसके बाद गैमेट ट्रांसफर होते हैं। गैमेट ट्रांसफर होने के बाद आपका फर्टिलाइजेशन होता है, जिसको आप सिनगैमी बोलते हो, जो कि उस आर्टिकल में मेंशन है। उसके बाद फर्टिलाइजेशन के बाद आपका जाइगोट बनेगा, that is very very sure. उसके बाद आपका क्या होता है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होनी स्टार्ट हो जाती है, जहां पे आपका मोरुला, ब्लास्टुला, ये सारी की सारी क्लीवेज के जो स्टेप्स हैं ये आपको दिए हुए हैं इन NCERT. इसके ऊपर बाकायदा ह्यूमन रिप्रोडक्शन में एक पूरा आर्टिकल है। उसके बाद आपका सेल डिफरेंशिएशन होता है, यानी स्पेसिफिक टाइप ऑफ सेल बन जाते हैं। जैसे जितने भी ब्लड के सेल हैं उन सबको बनाने के लिए आपका हेमेटोपोइटिक स्टेम सेल बनेगा। ये सारी बातें भी आपके NCERT ह्यूमन रिप्रोडक्शन में मेंशन है। ऑर्गेनोजेनेसिस सिर्फ एक चीज है जो कि नहीं मेंशन्ड, लेकिन वहां पर ऑर्गेनोजेनेसिस ना लिख के क्या लिखा हुआ है, ऑर्गन फॉर्मेशन, जिसको आप लोग एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में पढ़ते हो। तो अगर आप एक बायोलॉजी स्टूडेंट हो तो आपको पता होना चाहिए कि जेनेसिस का मतलब तो जनरेशन ही होता है, सो ऑर्गन डेवलपमेंट ऑर्गेनोजेनेसिस में ही आएगा। और अगर आपको नहीं भी पता है तो ऑर्गन आपके सबसे एंड में ही बनते हैं, गैमेट ट्रांसफर गैमेट फ्यूजन से पहले तो बनेंगे नहीं, तो जाहिर सी बात है आप इस चीज को आसानी से डिकोड कर सकते थे। NCERT की डायरेक्ट हेडिंग से ये क्वेश्चन लिया हुआ है, कोई आपको अंदर जाने की भी जरूरत नहीं थी, यानी अगर आप हेडिंग भी पढ़ के जाते तो इस क्वेश्चन को तो आप लोग आसानी से कर लेते। दो चैप्टर के कॉन्सेप्ट को यहां पर लिंक किया हुआ है, reproduction in organisms and reproduction in humans. Okay, तो यहां पर 51 से 54 के बीच में से मैंने ये रेफरेंस उठाए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर 10, ये क्वेश्चन आपको दो चैप्टर्स में मिल सकता है। ऑक्सीटोसिन का जिक्र कहां पे है, एक आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन में जब आप पार्चुरेशन के बारे में, यानी कि आप जब बेसिकली डिलीवरी के बारे में पढ़ते हो, और दूसरा आप जब मिल्क इजेक्शन के बारे में पढ़ते हो, ब्रेस्ट के बारे में पढ़ते हो, वहां पर आपको इसका रेफरेंस मिल जाएगा। साथ ही साथ जब आप हार्मोनल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन पढ़ते हो, यानी कि द केमिकल इंटीग्रेशन, जब आप आखिरी चैप्टर पढ़ते हो इलेवेंथ क्लास का, वहां पर भी आपको डायरेक्ट मिल जाएगा ऑक्सीटोसिन के बारे में। सो ऑक्सीटोसिन स्मूथ मसल पर एक्ट करता है इन फीमेल, ये क्या कराता है, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ यूट्रस कराता है at the time of child birth, और milk ejection from the mammary gland. So यहां पर दोनों बातें बोली हुई हैं, मिल्क इजेक्शन भी बोला हुआ है और फीटल इजेक्शन रिफ्लेक्स भी बोला हुआ है, यानी यहां पर दो चैप्टर्स को लिंक किया हुआ है, आपका ह्यूमन रिप्रोडक्शन और आपका केमिकल कंट्रोल एंड इंटीग्रेशन। यहां पर आपका आंसर ऑक्सीटोसिन हो जाएगा। लेकिन अगर आप एक चैप्टर भी पढ़ के जाते तो भी आप इसे कर लेते। रेफरेंस मैंने लिया हुआ है केमिकल कंट्रोल एंड इंटीग्रेशन से, लेकिन सेम लाइन आपको ह्यूमन रिप्रोडक्शन में भी मिलेगी।
No new follicles develop in luteal phase of menstrual cycle because, क्यों नए फॉलिकल्स नहीं बनते? क्योंकि पहली बात कि फॉलिकल के डेवलपमेंट के लिए क्या चाहिए? फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन यानी एफएसएच। ल्यूटियल फेज के बाद आपका एफएसएच गिरना स्टार्ट हो जाता है, इसीलिए आपके नए फॉलिकल्स नहीं बनते, लाइन NCERT में मेंशन है। दूसरा आपका एलएच भी गिरता है क्योंकि at the time of ovulation ये वाला जो आप यहां पर देख रहे हो, this is the peak, this peak is called as LH surge. Okay, LH surge के बाद ऑब्वियसली कोई चीज अगर अपने पीक पे है तो उसके बाद वो गिरती हुई ही चली जाती है, तो एलएच का अमाउंट भी यहां पर डिक्रीज हुआ है और यहां पर ओव्यूलेशन के बाद एफएसएच का अमाउंट भी डिक्रीज हुआ है। सो दोनों डिक्रीज होंगे। ये आप डायग्राम से भी इंटरप्रेट कर सकते थे। 11 out of 11 questions are from NCERT, page number 50 से ये रेफरेंस लिया हुआ है। In Australia, marsupial and placental mammals have evolved to share many similar characteristics. ऐसी इवोल्यूशन को क्या कहते हैं? NCERT की लाइन है, देखो। सो ये NCERT की लाइन है, यहां पर कन्वर्जेंट इवोल्यूशन बोला गया है। ओके, और सेम लाइन ये जो ऊपर वाली है ये NCERT में उठाई हुई है, मैंने सिर्फ आपको वो काट के दिखाया है जिसमें हमारा आंसर है। कन्वर्जेंट इवोल्यूशन पेज नंबर 133 पे आप लोग जाकर चेक करेंगे, आपको ये आंसर मिल जाएगा। 12 out of 12 questions are from NCERT till now. ये आपका मैच द फॉलोइंग था, तो यहां पर X X exotype sex determination आपका ग्रास हॉपर में होता है, तो ये बोला हुआ है, मिल गया आपको। देन यहां पर आपका मेल हेट्रोगैमेटी किसमें होती है? एक्स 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 वाई में। ओके, सो मेल हेट्रोगैमेटी या फिर फीमेल होमोगैमेटी आप इसे बोल सकते हैं, क्योंकि एक्स एक्स आपका फीमेल होता है यहां पर। सो बेसिकली अगर दोनों सेम है तो होमोगैमेटिक कंडीशन आप इसे बोलेंगे। कैरियोटाइप 45 यहां पर होता है आपका टर्नर सिंड्रोम में, 45 प्लस एक्सो, तो इसे आप टर्नर सिंड्रोम के साथ लिंक कर देंगे। और जेड डब्ल्यू जेड जेड जो है इसमें आपकी फीमेल हेट्रोगैमेटी होती है, जो कि यहां पे मैंने मेंशन करी हुई है। बर्ड्स के केस में ये बेसिकली आपको देखने को मिलता है। From NCERT question 13 page number 92 और 86 पेज नंबर से यहां पर principles of inheritance and variation की काफी सारी चीजों को लिंक किया हुआ है, दो आर्टिकल्स को मिलाया हुआ है। पहला आर्टिकल आपका सेक्स डिटर्मिनेशन का, उसमें ये सारी चीजें दे रखी हैं, ये तीनों पॉइंट्स, और ये वाला जो है ये आपके एंड में जो क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है वहां से पॉइंट उठाया हुआ है। तो दो आर्टिकल्स को मिक्स किया। What will be the sequence of mRNA produced by the following stretch of DNA? अब आप लोग एक चीज देखकर असमंजस में पड़ जाओगे, आपको ये वाला क्वेश्चन दे रखा है, आपको ये वाला सीक्वेंस दे रखा है, और सेम सीक्वेंस लेकर आपका NCERT में एक एग्जांपल भी सेट किया हुआ है टेम्पलेट और कोडिंग स्ट्रैंड का। यानी अगर आप यहां पर देखोगे ATGC, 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 3 prime to 5 prime, same आपको ATGC, ATGC यहां पर मिला, मतलब क्वेश्चन तक चेंज नहीं किया है आपके लिए, NCERT का सेम एग्जाम्पल आप लोगों के आगे रख दिया है। यहां पर यह बताया गया था कि टेम्पलेट स्ट्रैंड के रिस्पेक्ट में आपका नया जो है स्ट्रैंड तैयार होता है। अगर आप इसे कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग से तैयार करेंगे तो ऑब्वियसली आप लोग इसका आंसर मजे में दे देंगे। ए का कॉम्प्लीमेंट्री क्या होता है? यू, क्योंकि आरएनए में टी नहीं होता। टी का हो गया ए, then G C, फिर वही U A G C, U A G C अपने आप को रिपीट करता हुआ चला जाएगा और ये आपका आंसर हो जाएगा। यहां पर दो कॉन्सेप्ट यूटिलाइज होते हैं, पहला आपका कॉम्प्लीमेंट्री बेस पेयरिंग, कि आपको ये पता होना चाहिए कि आरएनए में टी नहीं होता, जो कि गिवन है आपकी NCERT में, प्लस इसके साथ साथ सेम एग्जांपल ले रखा है यार, इसमें तो कुछ था ही नहीं। अगर आप मतलब आप नहीं भी आपको कुछ आता लेकिन आप सेम NCERT का भी रट्टा मार के गए हो तो भी आप ये क्वेश्चन कर लेते। क्वेश्चन नंबर 14 पेज नंबर 108 ट्रांसक्रिप्शन वाले आर्टिकल में दे रखा है। Question number 15, strategies for enhancement in food production. Inbreeding can not be overcome by outcrossing, लेकिन अगर आप आउटक्रॉसिंग कराते हो यानी अनरिलेटेड ऑर्गेनिज्म के साथ अगर आप मीटिंग कराते हो तो फर्टिलिटी रिस्टोर हो जाती है और इनब्रीडिंग डिप्रेशन खत्म हो जाती है। ये दोनों की दोनों लाइंस आपकी NCERT में गिवन है और जो सारी करेक्ट स्टेटमेंट है वो सारी आपकी NCERT से ही उठाई हुई है। इनब्रीडिंग को लेके आपको इस पूरे आर्टिकल के अंदर ये सारी की सारी स्टेटमेंट्स देखने को मिल जाएंगी। यानी कि 15 क्वेश्चन नंबर जो है ये भी आपका NCERT से है। पेज नंबर 167 पे आपको सारे ऑप्शंस मिलेंगे line by line. Biocontrol agent in integrated pest management should be, ये स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं और ये नॉन टारगेट ऑर्गेनिज्म पर काम नहीं करते, यानी ये ऐसा ऑर्गेनिज्म जो आपका टारगेट नहीं है उसको कभी नहीं मारते। सो यहां पे ये स्पीसीज स्पेसिफिक होते हैं, नैरो स्पेक्ट्रम होते हैं और नॉन टारगेट ऑर्गेनिज्म को नहीं मारते। सेम स्टेटमेंट आपको आंसर में मिली हुई है, तो आपको कोई टेंशन यहां पर नहीं लेनी है। पेज नंबर 187 से आपका आंसर उठाया हुआ है। ये आपका बायोटेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है। जाहिर सी बात है किसी चीज को ज्वाइन करने के लिए आप लोग क्या डालते हो, आप लोग डीएनए लाइगेज डालते हो। सो डीएनए लाइगेज में आपका ज्वाइन द डीएनए फ्रेगमेंट आ जाएगा। रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस और एक्सोन्यूक्लियस पूछा हुआ है, तो यहां पर आपको इस आर्टिकल में जाना पड़ेगा, एक्सोन्यूक्लियस और एंडोन्यूक्लियस करते क्या क्या हैं। सो एक्सोन्यूक्लियस जो है वो आपका एंड से रिमूव करता है, ओके, और एंडोन्यूक्लियस आपका स्पेसिफिक पोजीशन पर काटता है। तो ये आपका एंडोन्यूक्लियस के लिए हुआ, ये आपका एक्सोन्यूक्लियस के लिए हुआ जो कि इस आर्टिकल में गिवन है। और उसके बाद आपका थर्मस एक्वेटिकस क्या करता है, it is a kind of polymerase, तो जाहिर सी बात है एक्सटेंशन करेगा या फिर पॉलीमराइजेशन करवाएगा। सो टैग, ये टैग पॉलीमरेज है, यहाँ पे टैग लिखा हुआ है गलती से, सो यहाँ पर ये क्वेश्चन आपको डायरेक्टली मिल जाएगा। तीनों स्टेटमेंट जिनसे क्वेश्चन आया हुआ है वो मैंने यहाँ पर टैग कर दी है। ओके, 196 से 203 पेज में ये दोनों चीजें आपको मिलेंगी। ओके, ये वाले आपको सेम पेज पे मिलेंगे और ये वाला आपको पीसीआर के अंदर मिलेगा पेज नंबर 203 पे। तो अभी तक आपके सारे के सारे एक एक स्टेटमेंट आपके NCERT है, अभी तक एक वर्ड तक बाहर नहीं आया। The two antibiotic resistance gene in PBR 322। अब देखो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन है आपके एम्पिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन, ये आपका इसी डायग्राम में दे रखा है जो कि आपके NCERT का डायग्राम है। आप अगर सिर्फ डायग्राम और उसकी लेबलिंग भी पढ़ लेते तो भी आप ये क्वेश्चन कर लेते। पेज नंबर 199 पे गिवन है PBR 322 as a cloning vector.
Exploitation of bioresources of a national by multi of a nation by multinational company without authorization, same चीज यहां पर यूज हुई है। Use of bioresources by multinational company and other organization without proper authorization, same चीज आपकी उठ के आई है और बोल्ड लेटर वाला आपका स्टेटमेंट या फिर आपकी डेफिनेशन डायरेक्टली उठकर आ गई है। तो बायोपिरेसी इसका आंसर होगा क्योंकि डेफिनेशन एज इट इज ऊपर पूछ ली गई है, कुछ नया नहीं पूछा गया। पेज नंबर आपका 214 पे प्रेजेंट है ट्वेल्थ क्लास में, जाहिर सी बात है, और आपका नाइनटीन्थ क्वेश्चन भी NCERT से है। कार्निवोरस एनिमल जैसे लायन और लियोपर्ड ये सेम सेम चीजों को खाना प्रेफर करते हैं, लेकिन उसके बाद जब रिसोर्सेज की कमी आ जाती है, लायन जो है लार्जर ऑर्गेनिजम्स को प्रिडेट करता है और लियोपर्ड स्मॉलर को। ये क्यों हुआ? क्योंकि यहां पर NCERT में एक आर्टिकल है रिसोर्स पार्टीशनिंग के बारे में कि अगर दो स्पीसीज कंपीट करती हैं सेम सेम ऑर्गेनिजम्स को खाने के लिए, सेम रिसोर्सेज के लिए, तो बेसिकली आपस में कंपटीशन अवॉइड करने के लिए वो डिफरेंट फोरेजिंग पैटर्न्स आपके अडेप्ट करती हैं और इस चीज को आप लोग कहते हो रिसोर्स पार्टीशनिंग। सेम चीज को आपकी स्टेटमेंट बनाकर ऊपर प्लेस कर दिया गया है क्वेश्चन में और आपका आंसर तो सेम रहेगा ही अगर आपने कॉन्सेप्ट समझा हुआ है तो। ये क्वेश्चन भी आपका विद इन NCERT था और आपका 235 पेज नंबर पे ये गिवन है। Decline in the population of Indian native fishes due to introduction of Clarias gariepinus in river Yamuna can be categorized as, अगर आप ये आर्टिकल पढ़ते हैं एलियन स्पीसीज इन्वेजन, यहां पर आपको क्लेरियास गैरीपाइनस के बारे में बताया गया है। सो क्लेरियास गैरीपाइनस देखते ही आपको समझ जाना चाहिए कि ये एलियन स्पीसीज इन्वेजन का एक एग्जाम्पल है। पेज नंबर 265 पर यह गिवन है। क्वेश्चन नंबर 21 फ्रॉम NCERT. अभी तक हमने 21 क्वेश्चन किए हैं इन अ सीक्वेंस, एक वर्ड भी हमारा NCERT से बाहर नहीं आया है। Question number 22, match the following RNA polymerases with their transcribed product. आपका मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस का बहुत ही एक अच्छा आर्टिकल है। आरएनए पॉलीमरेज 1 आपका आरआरएनए बनाएगा, सो पॉलीमरेज 1 आपका आरआरएनए के साथ मैच कर दो। पॉलीमरेज 2 जो है आपका एचएनआरएनए या एमआरएनए का प्रिकर्सर बनाएगा, सो पॉलीमरेज 2 आपका एचएनआरएनए के साथ मैच कर दो। पॉलीमरेज 3 आपका क्या बनाएगा, टीआरएनए, फाइव एसआरआरएनए, एसएनआरएनए, तो मेन इसमें टीआरएनए है, तो टीआरएनए को यहां पर 3 के साथ लिंक कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। पेज नंबर 111 फ्रॉम NCERT, क्योंकि नीचे जो मैंने चिपकाया है वो NCERT का ही आर्टिकल है। In marriage between male with blood group A and female with blood group B, the progeny had either blood group A, B और बी। यानी मेल का अगर ब्लड ग्रुप ए है, ओके, मेल का अगर ब्लड ग्रुप ए है और फीमेल का अगर ब्लड ग्रुप बी है, तो बच्चों का ब्लड ग्रुप क्या-क्या हो सकता है आपका ए, बी और बी।
तो आपको बताना है कि पेरेंट का जीनोटाइप क्या है। यहां पर सिंपल एलिमिनेशन मेथड लगाना था आपको इस पूरे के पूरे टेबल को यूटिलाइज करके, जो कि NCERT पेज नंबर 77 पे गिवन है। सोचो अगर मेल आपका आई ए आई है तो इसका ब्लड ग्रुप ए हुआ, सही बात है, क्योंकि आई तो किसी चीज के लिए कोड करता नहीं है। और यहां पर अगर फीमेल आई बी बी है तो बच्चे कैसे बनेंगे, इनके बच्चे बना के देख लो, सबके बच्चे बना के देख लो। ओके, आई ए आई है और आई बी आई बी है, ठीक है, समझ लो आपने ये किया। आई ए और आई बी क्या बना, आई ए आई बी, यानी कि ए बी ब्लड ग्रुप बना, जो कि आंसर में गिवन है, तो सही बात हो गई। फिर आपका आई ए और आई बी तो सेम बनेगा, that is I A I B, तो same A B blood group आया जो कि गिवन है क्वेश्चन में। देन आपका आया स्मॉल आई आई बी, इससे क्या बनेगा आई बी आई यानी बी ब्लड ग्रुप, तो ये भी आपका गिवन है क्वेश्चन में। और ये आपका आई बी आई सेम यानी कि यही बनेगा, बी ब्लड ग्रुप बनेगा। तो पहले में ही आपको डायरेक्टली आंसर मिल गया। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पता है कि आई ए आई ए ए होता है, आई ए आई बी ए बी होता है, अगर आपको ये सारी चीजें पता है, आप लोग डायरेक्टली इसको निकाल लेते। NCERT से ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 23 पेज नंबर 77 NCERT का क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 24 देखो, population of a species invades a new area, एक नए एरिया में वो जाते हैं। Which of the following condition will lead to adaptive radiation, इनमें से अडेप्टिव रेडिएशन को कौन सी एक पर्टिकुलर जो कंडीशन है वो गिव राइज करेगी। तो अडेप्टिव रेडिएशन के NCERT में जाके डेफिनेशन देख लो कि this process of evolution of different species in a given geographical area, एक ज्योग्राफिकल एरिया से ये चीज स्टार्ट हुई है। ओके, तो ये स्टार्ट हुई है एक पॉइंट से, but it is going to be literally radiating to other areas of geography और हैबिटेट, यानी एक पॉइंट से स्टार्ट होकर ये रेडिएट करती जाती है टू अदर ज्योग्राफिकल एरियाज। तो इस चीज को आप लोग क्या कहते हैं, अडेप्टिव रेडिएशन, जो कि आपको क्वेश्चन में पूछ लिया है कि इनमें से कौन सा अडेप्टिव रेडिएशन है। Okay, so large number of habitat में जाएगा विद लो फूड सप्लाई, ये आपका गलत हो गया क्योंकि वो बहुत ज्यादा रिच होने चाहिए न्यूट्रिएंट्स में। ओके, यानी कि या फिर कंपटीशन लेस होने चाहिए। Area with single type of vacant habitat, ये भी गलत है क्योंकि रेडिएट कर रहे हैं तो वैरायटी ऑफ हैबिटेट में करेंगे। Okay, many type of vacant habitat, ये आपका सही है। And many habitat occupied by large number of species, मैंने आपको बताया इवोल्यूशन में बताया हुआ है, स्टार्टिंग में कंपटीशन नहीं होना चाहिए तभी तो जाकर वो सस्टेन कर पाएंगे। सो क्वेश्चन थ्री, क्वेश्चन ऑप्शन 3 है आपका ठीक है, आपके क्वेश्चन नंबर 24 का। अगर आपको डेफिनेशन क्लियर है और आपने अगर अडेप्टिव रेडिएशन, क्योंकि मैं पूरा आर्टिकल यहां पर चिपका नहीं सकता, मैंने सिर्फ मेन पॉइंट यहां पर चिपका है, हालांकि ये सारी चीजें जो है NCERT में गिवन है। अगर आप समझ समझ कर करते हो, अगर आप कंसेप्ट बना लेते हो अपना, तो आप इस क्वेश्चन को पेज नंबर 133 से कर सकते थे। Each and every question till now is from NCERT. Identify A, B and C. ये जो आपकी फोटो है ये कहां से ली गई है, ये आपकी फोटो यहां से ली गई है। ये वाला आपका हार्मोन है, ये वाला आपका रिसेप्टर है, और इसके बाद इसके अंदर जाकर आपका साइक्लिक एएमपी बनेगा। यही सारी बातें आपकी यहां पर पूछी हुई हैं। केमिकल कंट्रोल एंड इंटीग्रेशन, आपके पेप्टाइड हार्मोन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन, जिसके बारे में पूरा का पूरा आर्टिकल है, पेज नंबर 340 पे आपको मिल जाएगा। ये क्वेश्चन भी within NCERT, directly from NCERT.
ह्यूमन में एक्वायर्ड इम्यून सिस्टम होता है, लेकिन फिर भी इसे इनेट इम्यूनिटी की क्यों जरूरत पड़ती है? तो यहां पर सारी की सारी चीजें आपकी NCERT में गिवन है। मैंने पूरा यहां पर आर्टिकल चिपका दिया है। यहां पर बोला गया है कि इनेट बहुत स्पेसिफिक होता है, गलत बात है क्योंकि नॉन स्पेसिफिक होता है। ये मेमोरी सेल बनाते हैं, गलत बात है क्योंकि NCERT में मेंशन है मेमोरी सेल कौन बनाएगा, सिर्फ बी और टी सेल, उन्हें आप बोलते हैं बी मेमोरी सेल और T memory cell. Natural killer cell जो होते हैं वो फैगोसाइटोसिस करते हैं। यहां पर नेचुरल किलर सेल, मैक्रोफेजेस और पीएमएनएल के बारे में बताया हुआ है, तो ये स्टेटमेंट आपकी ठीक हो जाती है। ओके, सो ये चीज आपकी बिल्कुल ठीक हो जाती है, आपको करेक्ट स्टेटमेंट मिल गई है पेज नंबर 150 पे। और इस आर्टिकल में काफी सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं जो आप यहां से एलिमिनेट कर सकते हो। Question number 27, which of the following statement is not correct? यानी आपको सिर्फ इनकरेक्ट स्टेटमेंट देखनी थी, सबसे आसान देखो, रॉड आर वेरी सेंसिटिव और डेलाइट विजन के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं, दोनों बातें आपकी गलत है। डेलाइट विजन के लिए आपके कोन्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं और ट्वाइलाइट विजन के लिए आपके रॉड्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो जाहिर सी बात है ये वाली स्टेटमेंट आपकी गलत है। ऑटोमेटिकली आपकी बची हुई सारी स्टेटमेंट्स एलिमिनेट हो जाती हैं कि हाँ भाई ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, क्योंकि हमें सिर्फ गलत पकड़नी थी। अगर आप NCERT पढ़ते हो तो आप इस वाली को पकड़ लोगे, बाकी सारे ऑटोमेटिकली आपको उनसे कोई लेना देना नहीं है। ये भी हमारा NCERT से था, पेज नंबर 324 पर इसका रेफरेंस है। Match the following with the bones involved. So यहां पर आपका पूरा का पूरा आर्टिकल है, यहां पर दे रखा है, जैसे कि सैडल जॉइंट है ये आपका कार्पल और मेटाकार्पल के बीच में है, तो सैडल है ये आपका कार्पल और मेटाकार्पल ऑफ थंब के बीच में आ जाएगा। पाइवोट जॉइंट है ये आपका एटलस और एक्सिस के बीच में आ जाएगा। सो इस तरीके से आपका इस पूरे आर्टिकल में जॉइंट्स के बारे में बताया गया है, तो आप इन सबको मैच कर सकते हो। Twenty eighth number question, okay, and it is from NCERT, page number 312 पे इसका पूरा आर्टिकल गिवन है। Which of the following disease is auto immune disease, और ऑप्शन है आपका मायस्थेनिया ग्रेविस। सेम अगर आप देखोगे यहां पर पेज नंबर 312 से ये क्वेश्चन उठाया और अगले में ही सेम चैप्टर में पेज नंबर 312 से ये क्वेश्चन भी उठाया कि myasthenia gravis is auto immune disorder. यानी एग्जामिनर ज्यादा जो है हाव भाव में नहीं पढ़ते अपने, नॉर्मली अगर एक चैप्टर से क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं तो उस सेट में आपको आसपास के पेजेस से मल्टीपल क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। जैसा कि हमने एक बार पहले देखा था कि सारी की सारी स्टेटमेंट्स आपके दो पेजेस से, दो कंसेक्यूटिव पेजेस से थी, इस बार आपके सेम पेज से पूरी इंफॉर्मेशन है। मायस्थेनिया ग्रेविस जो कि आपका हाईलाइट करके डार्क में दिया हुआ है, इसके आगे आपका पहला वर्ड ही है ऑटो इम्यून डिसऑर्डर, जो कि आपके क्वेश्चन में पूछ लिया, यानी question number 29 is also from NCERT. अभी तक एक भी वर्ड आपका NCERT से बाहर नहीं आया, वर्ड तक बाहर नहीं आया, स्टेटमेंट्स एज इट इज पूछी जा रही हैं। Artificial light, extended work time, reduced sleep time, यानी आपके 24 आवर साइकिल और रिदम की बात की गई है। कौन रेगुलेट करता है? पीनियल ग्लैंड करता है। पीनियल ग्लैंड के बारे में आपको केमिकल कंट्रोल एंड इंटीग्रेशन में देखने को मिल जाएगा कि यही वो आपका ग्लैंड है जो 24 आवर डायर्नल रिदम मेंटेन करता है। नॉर्मल आपकी स्लीप और वेक साइकिल और बाकी सारे जो टाइम ओरिएंटेड जितने भी चीजें आपकी बॉडी में, चाहे वो मेंस्ट्रुअल साइकिल हो या कुछ भी हो, वो सारा आपका सिर्फ और सिर्फ पीनियल ग्लैंड कंट्रोल करता है। पेज नंबर 334 पे इसका रेफरेंस आप लोगों को मिल जाएगा। फ्रॉम NCERT क्वेश्चन, स्टेटमेंट को सिर्फ ट्विस्ट किया है, कॉन्सेप्ट नहीं बदला।
Which of the following condition will stimulate the parathyroid gland to release parathyroid hormone? यानी इनमें से कौन सी चीज है जो पैराथायरॉयड हार्मोन बनाएगी? ओके, सो यहां पर क्या हुआ, पैराथायरॉयड हार्मोन क्या करता है, increase the calcium level in blood. यानी ये बनेगा कब? अगर इसका काम है कैल्शियम का ब्लड में लेवल इंक्रीज करना, तो ये कब बनेगा? जब कैल्शियम ब्लड में फॉल हो जाएगा। सिंपल सी बात है, आपका कॉन्ट्रास्टिंग स्टेटमेंट डायरेक्टली NCERT से उठाई हुई है, नीचे वाली लाइन NCERT की है, पेज नंबर 335 पे आपको मिल जाएगी। एग्जैक्टली सारे क्वेश्चंस अभी तक NCERT से हैं। Which of the following is the correct statement? IUD का पूरा का पूरा आर्टिकल मैंने यहां पर चिपका दिया है, आप यहां से बाकी सारी you know option को एलिमिनेट भी कर सकते हो और सही statement increase phagocytosis of sperm को यहां पर मार्क भी कर सकते हो। बचे हुए सारे स्टेटमेंट भी आप एलिमिनेट कर दोगे तो भी आपको आंसर मिल जाएगा। पूरा आर्टिकल आपके समक्ष है। 32 question are from NCERT, page number 60 पे इसका रेफरेंस है। Which of the following sexual transmitted disease do not specifically affect a reproductive organ? AIDS के बारे में एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल दिया हुआ है ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में। ये क्वेश्चन आपको ऐसा लगता है कि रिप्रोडक्टिव हेल्थ से था, लेकिन ऐसा नहीं है। ये क्वेश्चन आपका ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज से था, जहां पर सिंड्रोम के बारे में बताया हुआ है, that is acquired immunodeficiency syndrome. वहां पर साफ साफ बोला गया है कि आपके टी सेल्स को, टी हेल्पर सेल्स को इफेक्ट करता है, उसके बाद आपके मैक्रोफेजेस सेल्स को इफेक्ट करता है, काफी सारे सेल्स को इफेक्ट करता है, जिसकी वजह से अपॉर्चुनिस्टिक पैथोजन हमारी बॉडी में आकर हमें अटैक कर देते हैं। यानी कि काफी सारे, क्योंकि टी हेल्पर सेल जब आपके लेस हो जाएंगे तो आपकी इम्यूनिटी ओवरऑल कमजोर हो जाएंगी और काफी सारे पैथोजन आपकी बॉडी पर आकर हमला कर देंगे। यहां से साफ साफ पता लगता है कि इसका किसी पर्टिकुलर सेक्सुअल ऑर्गन से कुछ लेना देना नहीं है। तो एड्स का आपका NCERT में दे रखा है, यानी ये दोनों ऑप्शन आपके गलत हो जाते हैं। एड्स तो आपका साफ साफ क्वेश्चन में है, तो 3 और 4 में से आपका एक आंसर होना चाहिए। नाउ क्लेमाइडियासिस की जब बात हुई थी और हेपेटाइटिस बी की जब बात हुई थी, तो रिप्रोडक्टिव हेल्थ में एक बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट है। अगर आपको पता है कि हेपेटाइटिस बी के सिम्टम्स क्या क्या हैं, तो यहां पर येलोइंग ऑफ द आईज होती है, जस्ट लाइक आपका पीलिया में जैसे केसेस होते हैं, जैसे सिम्टम होते हैं, वैसा यहां पर हो जाता है, which is due to the liver disorder. तो यहां पे हेपेटाइटिस बी आपका लिवर डिसऑर्डर करता है मेनली कॉज, तो एड्स और हेपेटाइटिस बी आपका यहां पर आंसर होना चाहिए था। तो ये अगर आप you know being a biology students आपको पता होना चाहिए कि हेपेटाइटिस बी में लीवर इफेक्ट होता है, लेकिन इन केस अगर आपको नहीं पता तो भी आप इन दोनों स्टेटमेंट में से तुक्का मार सकते थे। अगर नहीं मारना मत मारो, इस क्वेश्चन को हम लोग आउट ऑफ NCERT भी कंसिडर कर सकते हैं, जबकि ये पूरा आउट ऑफ NCERT नहीं है। एड्स के बारे में तो एटलीस्ट आपको पता लगता ही है कि वो आपका रिप्रोडक्टिव ऑर्गन को स्पेसिफिकली इंपैक्ट नहीं करता। तो ये आधा क्वेश्चन NCERT से बाहर का है, लेकिन तब भी आप लोग करेक्ट कंक्लूजन पर कभी नहीं पहुंच पाते, तो इस क्वेश्चन को हम लोग आउट ऑफ NCERT मान सकते हैं। लेकिन इसमें भी आधा रेफरेंस आपका NCERT से है, यानी अगर कोई बच्चा दिमाग लगाए और उसको हेपेटाइटिस बी के मेन सिम्टम्स के बारे में भी पता है, जो कि बहुत कॉमन है, लेकिन मैं ये मानकर इस पेपर का एनालिसिस कर रहा हूं कि आपने NCERT के अलावा कुछ नहीं पढ़ा है, कुछ भी नहीं पढ़ा है, तो जाके अगर आप अभी तक देखते हो तो सारे क्वेश्चन NCERT से हैं एटलीस्ट रेफरेंसेस तक, और अगर आप टेक्निकली देखते हो तो एक क्वेश्चन जिसका आप आंसर नहीं बता सकते हो NCERT से पढ़ के, वो अभी तक हमें मिला है, that is question number 33। Okay, आप देखो यार, ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, आपका एनिमल किंगडम से डायरेक्टली उठाया हुआ है कि ओफियूरा किसका एग्जांपल है। तो यहाँ पर अगर आप जाओगे तो आपको मिल जाएगा। पहले देखते हैं कि यार यहाँ पर फाइजेलिया दिया हुआ है, तो फाइजेलिया आपका किसका एग्जाम्पल है आपको पता लग जाएगा। यहाँ पर आपके सारे के सारे सीलेंट्रेट के साथ एग्जाम्पल्स दिए हुए हैं। आपका यहाँ पर प्लेनेरिया जो है आपका कहाँ दिया हुआ है एग्जाम्पल इसका, प्लेटी हेलमिंथस में, तो प्लेनेरिया आपका प्लेटी हेलमिंथस में हो जाएगा। देन पाइला के साथ आपका सारा दिया हुआ है पिंकटाडा वगैरह, तो ये आपका मोलस्का होता है, तो मोलस्का में आपका ये आ जाएगा। देन आपका बेसिकली ओके, यहां पर क्या बच गया आपका ओफ्यूरा बच गया, तो ओफ्यूरा यहां पर आपका दिया हुआ है ब्रिटल स्टार जो कि आपका इकाइनोडर्मेटा में आता है। So Ophiura is from Echinodermata. इन सारी चीजों को आप लोग एनिमल किंगडम के एग्जांपल्स में डायरेक्टली दे सकते हो। डायरेक्ट एग्जांपल उठाकर पूछा गया है 50, 51 और 54 पेजेस डायरेक्टली NCERT से क्वेश्चन 34। 35, which of the following animal is true coelomate with bilateral symmetry. True coelomate पूछा गया है, तो ये आपका एसिलोमेट होता है, ये हम हटा देंगे। एस्केलमिन्थस आपका सूडोसिलोमेट होता है, ये हम आपका हटा देंगे। अडल्ट इकाइनोडर्मा आपके रेडियल सिमेट्री होते हैं, ये हटा देंगे, तो बचा सिर्फ एनालिड। और एनालिड के अंदर भी अगर पढ़ते हो तो ये ट्रू सिलोमेट होते हैं, यहां पर लिखा हुआ है। इसके साथ इनमें बायलेटरल सिमेट्री होती है, ये भी यहां पर लिखा हुआ है। सो आप इसको NCERT के पेज नंबर 52 से देख सकते हैं। ये क्वेश्चन आपका NCERT से ही था। The contrasting characteristics generally in a pair used to identify animals in taxonomic key, यानी जो आपके टैक्सोनॉमिकल एड है उससे क्वेश्चन पूछा गया है। जो पेयर होता है उसे आप कपलेट बोलते हो, जो पेयर है उसे कपलेट बोलते हो, और जो इंडिविजुअल स्टेटमेंट्स हैं उन्हें आप लिड बोलते हो। यहाँ पे पेयर की बात हो रखी है तो आपका कपलेट आंसर हो जाएगा। NCERT पेज नंबर 13 11th क्लास से आपका एक क्वेश्चन डायरेक्टली उठाया गया है from NCERT. Match the following structures with their characteristic feature. यहां पर टाइट जंक्शन है, एडहेरिंग जंक्शन है और आपका गैप जंक्शन है, जो तीनों के तीनों आपके स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन टिश्यू वाले चैप्टर में आपको बताए गए हैं। 102 पेज नंबर पर आपको ये मिल जाएगा। इसके साथ साथ एक और चीज पूछी गई है जो कि आपका साइनेप्स। साइनेप्स आपको न्यूरल कंट्रोल कोऑर्डिनेशन में मिल जाएगा और ये जो चीज है आपका बेसिकली 319 पेज पर दिया हुआ है। साइनेप्स के बारे में पूरा का पूरा आर्टिकल है, उसको देखकर आप इस क्वेश्चन को डायरेक्टली आंसर कर पाओगे और मैच कर पाओगे। सो, नीचे दिए हुए आर्टिकल्स आपके 102 और 319 पेजेस से हैं। So 37 you know question is also directly from the NCERT. Which of the following statement is incorrect? So incorrect statement क्या है? लेस सेंसिटिविटी और मोर रेजोल्यूशन बताया हुआ है यहाँ पर कॉकरोच के विजन में, लेकिन अगर आप कॉकरोच के आर्टिकल को जाकर पढ़ते हो तो आपको पता लग जाएगा कि यहाँ पर मोज़ेक विजन होता है जहां पर मोर सेंसिटिविटी और लेस रेजोल्यूशन होता है, यानी इसका उल्टा। सो ये वाली स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो गई। नीचे रेफरेंस आपका पेज नंबर 114 से लिया हुआ है। Thirty eighth question is also from NCERT, direct NCERT का क्वेश्चन है। Select the correct statement. Intrapulmonary pressure जब लो हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से तो इंस्पिरेशन होती है। अब इसको हम लोग NCERT में ढूंढते हैं कि इंट्रापल्मोनरी प्रेशर जब कम हो जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर से तो आपका नेगेटिव प्रेशर डेवलप होता है और यहां पर क्या होती है आपकी इंस्पिरेशन होती है। यानी सेम स्टेटमेंट आपकी NCERT से उठाई हुई है। अगर आपको करेक्ट स्टेटमेंट पता है तो बाकी सारी आपकी इनकरेक्ट होंगी।
As simple as that. और ये सारी स्टेटमेंट भी आपकी NCERT में है, लेकिन हमें सिर्फ आंसर से मतलब है फिलहाल। कंक्लूजन के लिए 270 पेज नंबर पे इसका आंसर दिया हुआ है, जो मैंने आर्टिकल उठाया है, this is from page number 270। अब आप लोग देखो तो 270 से ये वाला क्वेश्चन उठाया, 272 से आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है। जस्ट कॉन्सिक्यूटिव पेजेस से आपके क्वेश्चन आते हैं। Maximum volume of air a person can breathe in after forceful expiration, यानी फोर्सफुल एक्सपिरेशन के बाद कितनी एयर एक बंदा ले सकता है। Maximum volume of air can be breathe after forceful expiration, इसे आप वाइटल कैपेसिटी बोलते हो। डायरेक्टली घुमाकर भी नहीं पूछा गया कि ERV plus TV plus IRV ऐसा करके कोई ऑप्शन दे देते, नहीं, वाइटल कैपेसिटी आपका बोल्ड में दिया हुआ है, सीधा वही पूछ लिया। NCERT का बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है पेज नंबर 272 पर। All components of nodal tissue are auto excitable, फिर भी ऐसे नोड को क्यों आपका पेसमेकर कहा जाता है? ये लाइन आपके NCERT में दी हुई है कि यहां पर it is called as pacemaker, क्यों? क्योंकि SAN generate maximum number of action potential 70 से 75, जो कि इनिशिएट और मेंटेन करने के लिए रिदम्स को बहुत इंपॉर्टेंट है। Therefore it is called as pacemaker, यानी यही आपका करेक्ट रीजन है। So therefore it is called as pacemaker. So यहां पे क्वेश्चन पूछ लिया है why it is called as pacemaker, तो सिंपल सी बात है, जो नीचे आपका आंसर दिया हुआ है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ बीट्स ये करता है, उसे आप आंसर में डाल दो। Direct NCERT question page number 284 पे रेफरेंस मिल जाएगा। Specialised nodal tissue, AV node के ऊपर ये क्वेश्चन है। Okay, on the lower corner of right atrium, हाँ सही बात है, close to atrioventricular septum, AV node की बात हो रही है। अगर वो डिले कर देता है इंपल्स को भेजने में 0.1 सेकंड से तो क्या हो जाएगा? तो 0.8 सेकंड की आपकी पूरी कार्डियक साइकिल होती है। अगर आपने कार्डियक साइकिल पढ़ी हुई है तो आपको बहुत अच्छे तरीके से क्वेश्चन आ जाएगा कि अगर 0.1 सेकंड आपका लेट हो रहा है, you know basically AV node से सिग्नल आना, तो आपके एट्रिया बहुत अच्छे तरीके से अपने आप को एम्प्टी कर पाएंगे, उसके बाद आपकी वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन होगी, क्योंकि ये आपका कहां प्रेजेंट है, आपका एट्रियोवेंट्रिकुलर सेप्टम पे, यानी एट्रिया और वेंट्रिकुलर का जहां पर बीच में यू नो कनेक्शन है वहां पर ये प्रेजेंट है। सो, अगर आपका सिग्नल आने में देर हो रही है, यानी एट्रिया की कॉन्ट्रैक्शन ज्यादा होगी, तो एट्रिया अपने आप को बहुत बेहतर तरीके से एम्प्टी कर पाएंगे। The atria is going to empty itself completely. इस आर्टिकल में यहां पर आपको रेफरेंस मिल जाएगा डायरेक्टली, आपको यहां पर जो है बेसिकली कार्डियक साइकिल से क्वेश्चन पूछा गया है। एट्रियोवेंट्रिकुलर नोड का काम भी वहां पर आपको बताया हुआ है। 284 पेज नंबर पे क्वेश्चन है, कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था, बट फ्रॉम NCERT था, इस बात को आप लोग डिनाई नहीं कर सकते। Match the following parts of a nephron with their function. ये आर्टिकल बहुत लंबा है इसलिए मैंने आर्टिकल नहीं डाला, लेकिन सिर्फ इमेज डाल दी। ये सारे के सारे जो आपकी चीज है कि descending limb of loop of Henle किस चीज में काम आता है, बेसिकली आपका सिर्फ वाटर करने में, लेकिन ascending limb of loop of Henle सिर्फ सॉल्ट करने में आता है, क्योंकि एक आपका सॉल्ट के लिए परमिएबल होता है, दूसरा इंपरमिएबल होता है। डीसीटी अगर आप देखेंगे तो बेसिकली क्या होता है आपका सोडियम और वाटर में, और प्रॉक्सिमल पीसीटी अगर आप देखेंगे तो आयन वाटर और ऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स में। ये चारों के चारों स्टेटमेंट आपकी NCERT ड्राइवन है और इनको कहीं ना कहीं आप इस डायग्राम में भी ट्रेस कर सकते हो। पेज नंबर 295 पे इसका आर्टिकल दिया हुआ है, वहां पर आपको सारी चीजें मिल जाएंगी।
और आर्टिकल का नाम है फंक्शन ऑफ ट्यूब्यूल्स। वहां पर आपको पूरा ए टू जेड जितने भी आपके ट्यूब्यूल्स हैं, starting from here to this descending limb to this ascending limb to this collecting duct, आपको सारा का सारा बताया हुआ है। पीसीटी भी बताया हुआ है, डीसीटी भी बताया हुआ है, सबका फंक्शन आपको इंडिविजुअली बताया हुआ है। वहां से आप इस क्वेश्चन को डायरेक्टली कर सकते हैं। Question number 44, match the following in column 1 and column 2। तो पोडोसाइट, पोडोसाइट आपका कहां से लिया हुआ है? एक्सक्रीशन वाले चैप्टर से लिया हुआ है। सो पोडोसाइट यहां पर प्रेजेंट होते हैं जो कि फिल्ट्रेशन स्लिट बनाने में काम आते हैं। ओके, सो फिल्ट्रेशन स्लिट और पोडोसाइट को मैच कर दो। रीनल कैलकुली यानी किडनी के पत्थर इनसॉल्युबल मास होते हैं ये ऑक्सलेट्स के। तो यहां पर रीनल कैलकुली जो है आपका यहां पर क्रिस्टलाइज ऑक्सलेट आ गया। फिर उसके बाद एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स है, यानी पेज नंबर 291 एंड 293 से कॉन्जिक्यूटिव आपके आर्टिकल्स उठाए हुए हैं अगेन, यानी एक दो पेजेस के अंदर से ही आपके लिंक्ड क्वेश्चंस उठाकर एक अच्छा क्वेश्चन फ्रेम किया जाता है NEET में, जिससे स्टूडेंट कंफ्यूज हो सके। सो सम एनालिड्स और सिफेलोकॉर्डेटा जैसे कि आपका एम्फीऑक्सस है, इनमें प्रोटोनेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है, जबकि आपके मेनली जो एनालिड्स होते हैं इनमें नेफ्रीडिया प्रेजेंट होता है। तो प्रोटोनेफ्रीडिया स्पेसिफिक अगर बात हुई है तो एम्फीऑक्सस के लिए हो जाएगी, नेफ्रीडिया स्पेसिफिक अगर बात हुई है तो मोस्ट एनालिड्स के लिए हो जाएगी। ये क्वेश्चन आपको इन सारे पेज रेफरेंसेस पे मिल जाएगा डायरेक्टली फ्रॉम NCERT. मैंने तीन जगह से क्वेश्चन उठाए हुए, मैंने तीनों को यहां पर लिंक कर दिया है NCERT की स्टेटमेंट्स को। Which of the following receptors are specifically responsible for maintenance of balance of the body? यहां पर देखो, crista and macula are specific receptor of vestibular apparatus for maintenance of the body balance and the body posture. Same यहां पे बैलेंस की बात सिर्फ पूछी गई है, तो आपका क्रिस्टा और मैकुला यहां पे आप लोग क्लिक कर दोगे। ये वाला पूरा आर्टिकल जो है आपका 327 पेज नंबर पे दिया हुआ है, neural control and coordination sense organ वाला आर्टिकल डायरेक्ट NCERT की स्टेटमेंट है। Question number 45 is also from NCERT. तो अभी तक आपने देखा हम लोग 45 क्वेश्चन कर चुके हैं, और जहां पर अगर टेक्निकली देखा जाए तो 44 एंड हाफ क्वेश्चन आपका डायरेक्टली NCERT से था, यानी 44 आपका डायरेक्टली NCERT से था। और एक अगर आप थोड़ी सी कॉमन सेंस लगाते, अगर आपको हेपेटाइटिस बी का पता होता तो आप उसे आसानी से कर देते। यानी अभी तक आपके 44 अगर आप कम से कम मान के चले डायरेक्ट NCERT से एज इट इज स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आए हैं जो आप कर दोगे। अब बात करते हैं नेक्स्ट पेपर की, मतलब next segment of the paper. Question number 46, ICBN के रूल, लिविंग वर्ल्ड का सबसे फुद्दू ये जो है बेसिकली आपका आर्टिकल है। पेज नंबर 7 पे आपको डायरेक्टली दिया हुआ है। आपको पता है जेनेरिक नेम का पहला जो अल्फाबेट होता है कैपिटल होता है, और स्पीसीज का जो आपका पहला अल्फाबेट होता है वो आपका स्मॉल होता है। सो यहाँ पे first word denoting the genus start with a capital letter, और स्पेसिफिक एपिथेट का पहला अल्फाबेट स्मॉल होगा, दोनों में स्मॉल नहीं होता, तो यहाँ पर जो है बेसिकली आपकी ये वाली स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगी। ओके, सो ये आपका डायरेक्टली NCERT से है। क्वेश्चन नंबर 47, NCERT से एक क्वेश्चन आपका आ चुका है जो नई NCERT से है, that is protein energy malnutrition, kwashiorkor का क्वेश्चन आपका आया था। दूसरा अगर आप देखो तो एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन जो प्रायॉन्स पे आपका नया आर्टिकल ऐड हुआ है, जहां पर आप बेसिकली क्या करते हो, एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन्स के बारे में पढ़ते हो। और यहां पर ये कौन सी डिजीज कॉज करता है, मैड काउ डिजीज कॉज करता है, जो कि यहां पर दी हुई है। तो दोनों की दोनों स्टेटमेंट आपकी NCERT से हैं। पेज नंबर 27 नई NCERT में आपको रेफरेंस मिल जाएगा। Which of the following statement does is correct? Okay, अब एक धमाका देखो, पेज नंबर 27 प्रायोन से क्वेश्चन उठाया, पेज नंबर 27 उसी पेज नंबर से डायरेक्टली लाइकन से क्वेश्चन उठाया। आपको जानकर ताज्जुब होगा कि प्रायोन्स के जस्ट बाद आपका लाइकन वाला आर्टिकल आता है आपका। अगर आप बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन चैप्टर देखो, पहले लाइकन आएगा, पहले मतलब प्रायोन्स आएगा, उसके जस्ट बाद लाइकन आएगा और साथ साथ है ये आर्टिकल। मैं इकट्ठा दिखाना चाह रहा था बट यहां पे स्पेस की थोड़ी कमी है। तो यार यहां पे देखो बिल्कुल सेम, अगर एग्जामिनर एक पेपर सेट कर रहा है, अगर वो रिलेटिव स्टेटमेंट्स डालता है तो वो आसपास के पेजेस से उठाएगा, इसीलिए आसपास के पेजेस को एटलीस्ट एक चैप्टर को लिंक करके पढ़ना बहुत जरूरी है। ओके, इसके ऊपर मैं काफी क्वेश्चंस बनाऊंगा आप लोगों के लिए, क्योंकि आप, क्योंकि कल मैं जब पढ़ा तो मेरी भी काफी सारी बातें क्लियर हुई कि जो हम बोलते हैं आउट ऑफ NCERT, वो अब आपको पता लगेगा वो कहां से होता है। काफी क्वेश्चन स्टूडेंट्स ने मुझसे कहा आउट ऑफ NCERT, मैं आपको बताऊंगा वो क्वेश्चन कहां से है और आप पागल हो जाओगे वो सुन के, दैट इज अ गारंटी। आप सुनो आराम से। लाइकन जो रहता है, they do not grow in polluted areas, they did not grow in polluted areas, ये स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो गई। बचे हुए आपकी यहाँ पर सारी स्टेटमेंट दे रखी है, आप लोग इन्हें पढ़ पढ़ के एलिमिनेट कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। 48th question is also directly from the NCERT, exactly line उठा रखी है। Match the following organisms in column 1 and column 2। आपका बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन से दोबारा क्वेश्चन पूछा गया है। हेलोफाइल्स जो रहते हैं आपके क्या होते हैं? हेलो का मतलब सॉल्ट होता है, तो सॉल्टी एरियाज यहाँ पे आपको दिया भी हुआ है कि हेलोफाइल्स जो होते हैं एक्सट्रीमली सॉल्टी एरिया को हेलोफाइल बोलते हो। उसके बाद हॉट स्प्रिंग में रहने वाले को थर्मोएसिडोफिल बोलते हो, तो थर्मोएसिडोफिल क्या रहेगा? हॉट स्प्रिंग वाला रहेगा। ओके, और फिर क्या पूछा गया है? मार्शी एरियाज को आप मिथेनोजेंस बोलते हो, तो यहां पर मिथेनोजन है, ये गट ऑफ रूमिनेंट्स में रहते हैं। ये भी आपको एक मिथेनोजेंस पे अलग से आर्टिकल है जिसमें गोबर गैस के फॉर्मेशन के बारे में बात की गई है, वो भी आपका बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन में ही है, इसके ही बाद वाला आर्टिकल है, तो ये भी आपको NCERT में मिल जाएगा। साइनोबैक्टीरिया आपका एक्वेटिक ऑर्गेनिज्म में होते हैं, टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, मोस्टली एक्वेटिक होते हैं, ये आपको यहाँ पे दिया हुआ है। साइनोबैक्टीरिया आर फ्रेश और मेराइन वाटर, यानी आपके एक्वेटिक होते हैं। सो पेज नंबर 49, सॉरी क्वेश्चन नंबर 49, पेज नंबर 19 से सारे के सारे चारों के चारों स्टेटमेंट्स आपके पेज नंबर 19 से उठाए हुए हैं। In dicot root the vascular cambium originate from. अब कोई सोचेगा यार ये बहुत कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन है, अब मैं आपको एक जादू दिखाता हूं। Tissue located below the phloem bundles and a portion of pericycle tissue above protoxylem. अब यहां पर देखो, in dicot root cambium is completely secondary in nature, it originates from. यहां पर क्या पूछा गया है? ओरिजिनेट फ्रॉम, ठीक है। अब नीचे देखो, the tissue located just below the phloem bundle, a portion of pericycle tissue above the protoxylem. Exactly same statement यार, कुछ भी कॉमा तक भी चेंज नहीं किया है आपका, एग्जैक्टली सेम स्टेटमेंट यहां पर डाली हुई है और डाइकॉट रूट के रेफरेंस में ही डाली है। सो सेकेंडरी ग्रोथ सिर्फ डाइकॉट में आपको देखते हैं बेसिकली, तो यहां पर आपको रूट वाले आर्टिकल में डाइकॉट रूट के नाम से ही ये क्वेश्चन मिल जाएगा। 50th question directly from NCERT, exactly directly from NCERT, page number 97 पे इसका रेफरेंस आपको मिल जाएगा।
पेज नंबर 71 से क्वेश्चन आया है 51, होल्ड फाइलोटैक्सी किसमें होती है? NCERT की लाइन है। होल्ड फाइलोटैक्सी आपकी एल्स्टोनिया में होती है और पूछ भी वही रखा है, आपको डायरेक्टली NCERT में रेफरेंस मिल जाएगा। Regeneration of damaged growing grass following grazing is largely due to, यानी ग्रेजिंग करने से जो ग्रास के कुछ पार्ट्स डैमेज हो जाते हैं वो कौन उगाता है दोबारा? ग्रासेस में ये प्रेजेंट होते हैं, ये रीजनरेट करते हैं। Removed parts by grazing herbivores कौन करता है? आपका इंटरकैलरी मेरिस्टम, आपका बोल्ड में दिया हुआ है NCERT में, यानी जो बोल्ड में दिया हुआ है उससे हम अभी तक 5-6 क्वेश्चन ट्रैक कर चुके हैं। जो बोल्ड में इंफॉर्मेशन दी है उसे जरूर पढ़ना। पेज नंबर 85 11th क्लास में एनाटॉमी में आपको ये क्वेश्चन मिल जाएगा। Bicarpellary ovary with obliquely placed septa आपका कहां होता है? Bicarpellary ovary with obliquely placed septa कहां पे होता है आपका? ये फैमिली सोलेनेसी में आपका दिया हुआ है। Morphology of flowering plant and में जो तीन फैमिली की डिस्क्रिप्शन है वहां पे आपको सोलेनेसी में मिलेगा और उसका एग्जांपल है सोलेनम। पेज नंबर 80 पर जाकर चेक कर सकते हो फ्रॉम NCERT डायरेक्ट क्वेश्चन। पर हाँ, फैमिली को इतना डिटेल में पढ़े कौन, ये पंगा है। काफी स्टूडेंट से बोलो, काफी सारे क्वेश्चन NCERT से बाहर है, अभी तक तो मुझे यार कोई दिखा नहीं टेक्निकली अगर मैं देखूं तो। Which is the most common type of embryo sac in angiosperms? आपके चार जो आपके मेगास्पोर होते हैं इनमें से तीन जो है आपके डिजनरेट हो जाते हैं और सिंगल मेगास्पोर आपका डेवलप करता है, इसे आप बोलते हो मोनोस्पोरिक डेवलपमेंट। तो मोनोस्पोरिक तो आपका ठीक हो गया, ये दोनों आपके रॉन्ग स्टेटमेंट्स हुए। इसके बाद यहां पर आठ सेल बनते हैं, आपको पता है ना, अगर आठ न्यूक्लियस आपके बने हैं, सॉरी सो आठ न्यूक्लियस अगर आपके बने हैं तो कम से कम तीन डिवीजन तो होंगी ना, एक सेल से आपके दो बनेंगे, पहली डिवीजन में आपके दो बने, दूसरी डिवीजन में दो से चार बने और तीसरी डिवीजन में चार से आठ बनेंगे ना। तो आठ अगर आपको न्यूक्लियस चाहिए तो तीन कंसेक्यूटिव डिवीजन तो चाहिए। तो यहां पे ये चीज मेंशन्ड भी है दोस्तों, ऐसा नहीं है कि मैं कुछ बोल रहा हूं, एग्जैक्टली लाइन तक मेंशन्ड है कि देखो the nucleus of functional megaspore divide mitotically, एक डिवीजन हो गया, ओके। इसके बाद क्या हुआ, two more sequential mitotic divisions occur, यानी एक हुआ उसके बाद दो ज्यादा सीक्वेंस में आपके दोबारा माइटोसिस हुए, यानी तीन टोटल माइटोसिस आपके हुए, तो थ्री सीक्वेंशियल डिवीजन यहां पर हुए, टू आपका आंसर हो जाता है। From the NCERT page number 26-27 से लिया हुआ है आपका sexual reproduction in flowering plants. Question number 55, genetic code के नीचे जो आपका दे रखा है सैलिएंट फीचर, वहां से डायरेक्ट उठा हुआ है। डीजनरेट होते हैं, अनएम्बिगुअस होते हैं, उसको नॉन एम्बिगुअस लिख दिया बस, नॉन ओवरलैपिंग होते हैं क्योंकि कंटिगुअस होते हैं, सारी की सारी चीजें वहां से उठाई हुई हैं। आपको सिर्फ सैलिएंट फीचर वाला आर्टिकल पढ़ के जाना था पेज नंबर 112 से, और इस क्वेश्चन में आप लोग धूम मचा सकते थे। ओके, पेज नंबर आपका 101 से उठाया हुआ है क्वेश्चन नंबर 56, डायरेक्टली पूछा हुआ है कि कौन से साइंटिस्ट ने प्रूव किया कि DNA is the sole genetic material in bacteriophage. तो बैक्टीरियोफेज पे रिसर्च किसने की थी? आपके हर्शी एंड चेज ने, और फाइनल प्रूफ यहां पर बोल रखा है। ओके, Okay, finally proof नहीं बोल रखा, लेकिन बैक्टीरियोफेज पे रिसर्च एक नहीं की थी और इन्होंने अनइक्विवोकल प्रूफ दिया था, यानी इनका जो एक्सपेरिमेंट था किसी और एक्सपेरिमेंट से हमेशा ज्यादा क्राइटेरिया पे रखा जाएगा। सो हार्शी एंड चेज यहां पर साइंटिस्ट हैं, उन्नीस सौ बावन में एक्सपेरिमेंट किया था, ये यहां पर आंसर हो जाएगा। पेज नंबर 101 का डायरेक्ट रेफरेंस है, बैक्टीरियोफेज का भी नाम आया है और ये भी इन्होंने बताया है कि proved that DNA is the genetic material in bacteriophage, तो आपका डायरेक्टली क्वेश्चन उठाया हुआ है NCERT से। 57, in the process of transcription in eukaryotes the RNA polymerase 1 transcribe, RNA polymerase 1 क्या ट्रांसक्राइब करता है आपका आरआरएनए, जिसमें आता है 28S, 18S और 5.8S, 28S, 18S, 5.8S और आरआरएनए। डायरेक्टली NCERT से उठाया हुआ क्वेश्चन पेज नंबर 111 पे आपको मिल जाएगा, डायरेक्टली उठाया हुआ यार, इससे ज्यादा क्या लोगे। अब वर्ड टू वर्ड सेम आ रहा है, कॉमा टू कॉमा तक सेम आ रहा है, पहले 28 है, बाद में 18 है, बाद में 5.8S है, ये भी एज इट इज सेम आ रहा है यार। ओके, बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके। क्वेश्चन नंबर 58, XXY कंडीशन आपकी किसमें प्रेजेंट होती है? 47, और XXY कंडीशन आपकी किसमें प्रेजेंट होती है? 44 प्लस XXY आपकी लाइनफेल्टर सिंड्रोम में। ये आपका directly principles of inheritance and variation में दे रखा है। सो लाइनफेल्टर सिंड्रोम आपका आंसर हो जाएगा। पेज नंबर 92 पे NCERT में गिवन है। What initiation and termination factors are involved in eukaryotes? तो पहली बात तो ये क्वेश्चन बोनस है क्योंकि यूकैरियोट में नहीं, NCERT में सारी चीजें प्रोकैरियोट के रेफरेंस में दी हैं, और तब भी अगर आप आंसर करना चाहते हैं तो इनिशिएशन और टर्मिनेशन फैक्टर क्या होता है ये हम थ्योरी में नहीं घुसेंगे, मैं आपको डायरेक्ट डायग्राम दिखा देता हूं। इनिशिएशन में क्या हुआ आपका सिग्मा फैक्टर आके जुड़ गया, टर्मिनेशन में क्या हुआ आपका रो फैक्टर आके जुड़ गया, ये वाला। सो आप डायरेक्टली अगर 109 पेज नंबर पे से डायग्राम भी पढ़ के जाते तो सिग्मा और रो फैक्टर्स वाले को आप लोग आसानी से क्लिक कर देते directly from NCERT without any complication. Page number आपका 141 पे से सिक्सटीएथ क्वेश्चन लिया हुआ है, which of the following statement are correct. So agriculture 50,000 साल पहले आया, गलत बात है क्योंकि 10,000 साल पहले आया, NCERT का रेफरेंस है पेज नंबर 141 पे से। ड्रायोपिथिकस और रामापिथिकस 15 मिलियन साल पहले आए और आदमी की तरह चलते थे, गलत बात है, ये गोरिल्ला की तरह चलते थे, आए 15 मिलियन ईयर पहले, सही बात है, लेकिन गोरिल्ला की तरह चलते थे, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। Homo habilis ate meat, they did not eat meat probably. और निएंडरथल मैन आपके एशिया में आए 1 लाख से 40,000 साल पहले, ये बात आपकी ठीक है। निएंडरथल मैन आपके एशिया में आए 1 लाख से 40,000 साल पहले, तो ये वाली आपकी करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगी। सारी स्टेटमेंट आपकी NCERT से हैं, सारे रेफरेंसेस मैंने नीचे डाल दिए हैं। एक ऑप्शन यहां से लिया हुआ है, एक यहां से, एक यहां से और एक यहां से, यानी इवोल्यूशन के ही चार अलग अलग ऑप्शन बनाने के लिए चार स्टेटमेंट को मद्देनजर रखा गया है। प्रोड्यूस प्रोडक्शन ऑफ गैमेट ये किस चार्ट से आपका जस्टिफाई किया जाता है? ये पुनेट स्क्वायर से जस्टिफाई किया जाता है, which was given by Reginald C Punnett. आपके principles of inheritance and variation की डायरेक्ट लाइन पेज नंबर 73।
क्वेश्चन नंबर 62 गोल्जी के बारे में पूछा गया है। ओके, लाइसोसोम, वैक्यूल और राइबोसोम। सो राइबोसोम आपके क्या करते हैं, प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करते हैं। तो राइबोसोम का देख लो यहाँ पे सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन ये मिल गया हमें। इसके बाद गोल्जी जो है बेसिकली आपका ग्लाइकोप्रोटीन और ग्लाइकोलिपिड बनाता है, तो गोल्जी आपका ग्लाइकोप्रोटीन ग्लाइकोलिपिड में हो गया। लाइसोसोम आपका हाइड्रोलाइटिक एंजाइम्स इसके अंदर होते हैं, तो ये काफी सारे बायोमोलिक्यूल्स को डाइजेस्ट करता है। ओके, तो यहां पर डाइजेस्ट वाला वर्ड भी यूज किया गया है, तो डाइजेस्टिंग बायोमोलिक्यूल्स यहां पर लिखा हुआ है, तो ये आपका लाइसोसोम का हो गया। और वैक्यूल जो रहता है इसमें आपके काफी सारे एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स होते हैं और वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, तो आपके वैक्यूल में वेस्ट प्रोडक्ट और एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट का नाम आ जाएगा। चारों स्टेटमेंट अलग-अलग जगह से उठाई हुई हैं, लेकिन सारी की सारी स्टेटमेंट आपके एक ही चैप्टर से थी। पेज नंबर 129 और पेज नंबर 134 पे आपको चारों स्टेटमेंट मिल जाएंगी। डायरेक्ट NCERT का क्वेश्चन है। Prosthetic group differ from coenzyme, directly question NCERT से बिल्कुल सीधा आया है। Prosthetic group are organic compound are distinguished from other cofactors, यानी किस चीज से डिफर कैसे करते हैं, क्योंकि ये टाइटली बाउंड करते हैं। एज इट इज आपका क्वेश्चन भी NCERT की स्टेटमेंट है और आंसर भी, बस ग्रामर तो यार बंदा चेंज करेगा ही ना अगला बंदा। सो यहाँ पे 63 क्वेश्चन नंबर भी आपका जो है बेसिकली पेज 159 से आया हुआ है। ये आपका cell cycle and cell division से आया हुआ है कि crossing over take place between which chromatid and in which stage. So अगर आप पढ़ोगे तो आपको पकाइटिन फेज के अंदर ये पूरा मिल जाएगा कि non sister chromatids of homologous chromosome के बीच में ये होता है। So non sister chromatids of homologous chromosome में ये होता है, पकाइटिन के अंदर पकाइटिन भी गिवन है। सो इस बोल्ड वाले चीज को अगर आप पढ़ के जाते और पूरे आर्टिकल को देख लेते पेज नंबर 168 से, सो ये क्वेश्चन आपका ठीक हो जाता है डायरेक्टली फ्रॉम NCERT. पेज नंबर आपका 124 पे दिया हुआ है sixty fifth question, Ramachandran plot is used to confirm. अब बच्चे सोचेंगे रामचंद्रन प्लॉट तो गिवन नहीं है, भाई पूरा का पूरा रामचंद्रन गिवन है। बायोकेमिस्ट्री में इनसे बड़ा साइंटिस्ट आपको you know नहीं देखने को मिल सकता भाई। प्रोटीन बायोकेमिस्ट्री के सबसे बड़े साइंटिस्ट हैं और जीएन रामचंद्रन जो है इनके नाम के आगे ही प्रोटीन लगा हुआ है पहली लाइन के अंदर। अगर आप साइंटिस्ट के बारे में भी पढ़ के जाते तो भी आप इस क्वेश्चन को कर लेते। This is also from NCERT, page number 124 पे जाके रामचंद्रन सर के बारे में प्लीज पढ़ना, और रामचंद्रन प्लॉट के बारे में अगर कुछ जानना हो तो मुझसे पूछ लेना। I am also biochemist, so मेरे फेवरेट साइंटिस्ट में काउंट होते हैं रामचंद्रन सर। इनके काम को बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ा है मैंने, अगर आप बोलोगे तो मैं आपको भी पढ़ा दूंगा। क्वेश्चन नंबर 66, इस टेबल से ऑलरेडी एक क्वेश्चन हम लोग पहले कर चुके हैं, एक्टिव और पैसिव वाला। इनमें से कौन सा एक फीचर नहीं है आपके एक्टिव ट्रांसपोर्ट का? So against the concentration gradient होता है, यानी अपहिल ट्रांसपोर्ट, तो ये भी आपका टेबल में गिवन है। अकर्स थ्रू मेम्ब्रेन, ये भी आपका गिवन है, ओके, कि स्पेशल मेम्ब्रेन प्रोटीन्स यहां पर लगते हैं।
और मेम्ब्रेन के थ्रू तो ट्रांसफर होगा ही। रिक्वायर एटीपी यानी एक्टिव ट्रांसपोर्ट यहां पर होता है, ये भी आपका गिवन है। चौथा आपका जो बचा हुआ है नॉन सिलेक्टिव, ये आपका गलत हो जाएगा। तो ये क्योंकि हाईली सिलेक्टिव होते हैं तो इस लाइन से आपको अपना ये आंसर जो है मिल जाता, ये वाला। तो ये वाली आपकी गलत स्टेटमेंट हो जाएगी। पेज नंबर 178 से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया। तो एक क्वेश्चन आपका पहले भी इस चैप्टर से पूछा जा चुका है सेम आर्टिकल से, और दोबारा पूछा गया, यानी कंसेक्यूटिव क्वेश्चन आपके सेम चैप्टर से पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी रहती है। Which of the following bacteria reduce nitrate in soil into nitrogen, यानी नाइट्रेट को नाइट्रोजन में कौन कन्वर्ट करेगा? Nitrate is present in soil, it is reduced to nitrogen by the process of denitrification. और डीनाइट्रिफिकेशन करता कौन है? सूडोमोनास और थायोबैसिलस। इनमें से सिर्फ आपका थायोबैसिलस गिवन है, ये आपका आंसर हो जाएगा। पेज नंबर 201 पे डायरेक्ट रेफरेंस आपका गिवन है, प्लीज जाके चेक कर लीजिएगा। Question number 68, what will be the direction of flow of water अगर उसे हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में डाल दिया जाए? सो ये आपका डायरेक्टली ट्रांसपोर्ट इन प्लांट में दिया हुआ है कि आपका अगर आप हाइपोटोनिक सॉल्यूशन में किसी चीज को रखते हो, आपका अगर सेल को बेसिकली आप रखते हो तो वाटर जो है इनटू द सेल आएगा। So water will flow into the cell, directly ये स्टेटमेंट ली हुई है, देखो इनटू द सेल और इनटू द सेल वाली, ये आपका आंसर हो जाएगा। पेज नंबर 182 पे डायरेक्ट रेफरेंस गिवन है। अभी तक एक भी क्वेश्चन NCERT से डायरेक्टली बाहर नहीं आया यार, एक क्वेश्चन में हिंट जरूर था NCERT का, उसको भी अगर आप बाहर मान के चलो अभी तक 67 question are directly from NCERT. 69, what is the where is the respiratory chain of ETS is located in plant? ये तो बहुत वाहियात सवाल है। Inner membrane of mitochondria, page number 232 पे जाके चेक करोगे, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम जो है आपका इनर माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन पे पाया जाता है। Direct question from NCERT. Hatch and slack आएगा यहां पर, हैच लिख दिया गलती से। CO2 एक्सेप्टर कौन होता है? Primary CO2 acceptor, page number 219 पे जाकर अगर देखोगे फोटोसिंथेसिस वाले चैप्टर में आपको मिल जाएगा कि CO2 एक्सेप्टर एक 3 कार्बन का मॉलिक्यूल होता है जिसका नाम है पेप, जिसे हम फॉस्फोइनॉल पायरुवेट बोलते हैं। यही आपका ऑप्शन है, यही आपका आंसर है। Question number 70 directly from NCERT. Removal of shoot tip is very useful technique to boost the production of tea leaf. यहां पर आपका हेज डेंस करने की बात आती है। सो ये आपका NCERT में गिवन है कि एपिकल डोमिनेंस के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल होता है, ऑक्सिन। ओके, सो अगर आप ऊपर की शूट टिप जो है उसको काट देते हैं यानी डीकैपिटेशन करते हैं तो ग्रोथ ऑफ लेटरल बड्स आपकी बढ़ जाती है, जो कि टी में आपका स्पेसिफिकली यूज किया जाता है। सो टी का ही यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है, टी ही आपका यहां पर दिया हुआ है। हेज मेकिंग में आपका बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यानी अगर आप एपिकल टिप को काट देते हो तो लेटरल बड्स बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करने लग जाते हैं और हेज बहुत ज्यादा डेंस हो जाती है, ज्यादा पत्तियां मतलब ज्यादा चाय की production. So it is very important in case of tea. So tea ही आपका क्वेश्चन है, टी ही आपका आर्टिकल में था, तो आप डायरेक्टली पकड़ लोगे कि ऑक्सिन की बात यहां पर की गई है और लेटरल बड की एनहेंसमेंट की बात की गई है, यानी ये आपका एपिकल डोमिनेंस से रिलेटेड आर्टिकल था आपके प्लांट ग्रोथ रेगुलेशन वाले चैप्टर का, directly from NCERT. Page number 248 पे जाकर डिटेल में पढ़ सकते हो।
One scientist cultured Cladophora in the suspension of Azotobacter, okay, illuminated the culture by splitting light through a prism. यानी यहां पर आपका जाहिर सी बात है क्या कर दिया इन्होंने, इंगलमैन एक्सपेरिमेंट को दोबारा से रिक्रिएट करने की कोशिश की है। यहां पर भी क्लैडोफोरा यूज हुआ था, यहां पर भी क्लैडोफोरा यूज कर लिया, यहां पर भी एरोबिक बैक्टीरिया यूज किया था, यहां पर बाकायदा उसका एग्जाम्पल दे दिया है। और O2 generation की साइट पर क्या होता है, बेसिकली आपके बैक्टीरिया अक्यूमुलेट, आपके you know काफी सारे वो अक्यूमुलेट हो जाते हैं और एरोबिक ऑर्गेनिजम्स। सो यहां पे अगर आप देखोगे तो इसी एक्सपेरिमेंट को आपका नीचे रखा गया है, जिसमें ब्लू एंड रेड लाइट के आसपास जो है सबसे ज्यादा मेन बैक्टीरिया अक्यूमुलेट होंगे। सो ब्लू और रेड ही यहां पर आंसर है, यानी डायरेक्टली NCERT का फ्रेज उठाया, उसको स्टेटमेंट की फॉर्म में बिल्ड किया और पेज नंबर 208 को एज इट इज क्वेश्चन में फेंक दिया। क्वेश्चन भी वही है, आंसर भी वही है, कुछ चेंज नहीं किया, बस ये नाम देकर कंफ्यूज करने की कोशिश की, जिसका इस पूरे के पूरे एक्सपेरिमेंट में कोई लेना देना था ही नहीं। सिर्फ यहां पर एरोबिक बैक्टीरिया बोला, यहां पर आपको नाम दे दिया, बस इतनी सी बात है। Question number 73, in order to increase the yield of sugar cane कौन सा प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर डालना चाहिए? तो शुगर केन जो है इसमें कार्बोहाइड्रेट होता है, अगर आप इसमें जिबरलिन ऐड करते हो तो लेंथ बढ़ जाएगी आपकी स्टेम की, जिसे आप बोल्टिंग बोलते हो बेसिकली, और यील्ड जो है आपकी 20 टन पर एकड़ जो है हो जाएगी। सो जिबरलिन यहां पर आपका आंसर है, जो कि आपके NCERT में ही गिवन है, पेज नंबर 249 पर डिटेल में पढ़ सकते हो जाके, प्लांट ग्रोथ एंड रेगुलेशन का सवाल है। सो यहां पर देखो यार, एक क्वेश्चन आपका आया था पेज नंबर 248 से आपका ऑक्सिन का, और 249 से आपका जिबरलिन का आ गया। यानी जैसा मैं कह रहा हूं, अगर एक चैप्टर से क्वेश्चन आया है उनके साइमल्टेनियस आने की बहुत बहुत प्रोबेबिलिटी है। हर पेज को दोस्तों लिंक करके जरूर पढ़ना। ओके, वेलिसनेरिया में पॉलिनेशन कैसे होता है, NCERT की डायरेक्ट लाइन उठा रखी है, एलसीईआरटी में वेलिसनेरिया के बारे में बता रखा है कि मेल फ्लावर या पॉलन ग्रेन्स जो है ये आपके सरफेस ऑफ वाटर पे रिलीज कर दिए जाते हैं, फिर वाटर करंट इनको बहाकर ले जाता है। सो मेल फ्लावर जो है वाटर करंट द्वारा कैरी कर लिए जाते हैं, सरफेस पे इनका जो है बेसिकली मीटिंग होती है। तो ट्वेंटी नाइन्थ पेज नंबर पे आपका sexual reproduction in flowering plant में ये दिया हुआ है। 74 क्वेश्चंस हो चुके हैं, 73 आपके डायरेक्टली NCERT हैं और एक क्वेश्चन का हिंट है। Question number 75, which one of the following both autogamy and geitonogamy are prevented, यानी ऐसा कौन सा है जिसमें आपकी क्रॉस पॉलिनेशन ही सबसे ज्यादा होगी। अब ये क्वेश्चन आप लोग सोचोगे यार ये sexual reproduction in flowering plants का क्वेश्चन है, लेकिन मैं अब आपको बताता हूं कि एग्जामिनर ने क्या सोचा। ऑटोगैमी और जिटोनोगैमी जो है ये आपके यूजुअली उनमें हो सकते हैं जहां पर आपका सेम फ्लावर पे ही मेल और फीमेल दोनों प्रेजेंट हो, वहां पर आपको एडिशनल मेजर्स दिखाने पड़ते हैं जिससे कि आपके सेल्फ पॉलिनेशन ना हो पाए। लेकिन अगर कोई बंदा है ही आपका डायोशियस, यानी उसमें अगर वो है ही यूनिसेक्सुअल, तो जाहिर सी बात है उसमें तो ये दोनों चीजें प्रिवेंट होने के चांसेस मैक्सिमम रहेंगे ना। सो, अगर आप डायोशियस के एग्जाम्पल को डायरेक्टली देखो रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म चैप्टर में, यानी कि पहले चैप्टर में, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में मत जाओ, ये क्वेश्चन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का है, लेकिन आंसर रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिजम्स में छुपा हुआ था। बच्चे फिर बोलते हैं बाहर से था, भाई यहां पे देखो साफ साफ बोल दिया है कि डायोशियस आपका है पपाया और डेट पाम, पपाया आपका यहां पे दिया हुआ है, और आपके sexual reproduction in flowering plant में साफ साफ लिखा हुआ है ऑटोगैमी जिटोनोगैमी किन में प्रिवेंट करनी चाहिए, जिनमें आपका बेसिकली दोनों की दोनों जो आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स है वो सेम फ्लावर में है, यानी कि जिसमें अगर डिफरेंट फ्लावर में है तो उनमें तो ऑटोगैमी और जिटोनोगैमी के चांसेस वैसे ही काफी कम होंगे। सो, इसीलिए डायरेक्ट अगर आप दोनों चैप्टर को लिंक करके, स्टेटमेंट को लिंक करके, एग्जांपल्स को लिंक करके क्वेश्चन करके आते तो ये क्वेश्चन आपका NCERT से होता, और NCERT से है ही। मैं आपको क्वेश्चन दिखा रहा हूं, मैं आपको आंसर दिखा रहा हूं, जाहिर सी बात है NCERT से पेज नंबर तक बता रहा हूं, जाके चेक कर सकते हो। पेज नंबर आपका पता नहीं अगली स्लाइड में लिखा है। यहां पर बेजल, एक्साइल, पेराइटल और फ्री सेंट्रल के आपको एग्जाम्पल दे रखे हैं और इन एग्जाम्पल्स को आपको मैच करना है। पेज नंबर 75 पे आपका डायरेक्टली दे रखा है कि प्लेसेंटेशन होता क्या है, मार्जिनल के एग्जाम्पल क्या क्या है, एक्साइल के कौन है, पराइटल के कौन है, फ्री सेंट्रल के कौन है, बेसल के कौन है। इनमें से आप एग्जाम्पल सर्च कर करके यहां पे मैच कर सकते हो और अपना आंसर जो है आप लोग डायरेक्टली पा सकते हो। Okay, a selectable marker is used to eliminate the non transformant. अब सिलेक्टेबल मार्कर जो बोल्ड है आपकी बायोटेक्नोलॉजी में, उसकी डेफिनेशन देखो कि सिलेक्टेबल मार्कर, सिलेक्टेबल मार्कर हेल्प करता है आइडेंटिफाई करने में और एलिमिनेट करने में नॉन ट्रांसफॉर्मेंट्स को। So eliminating non transformant, same line ऊपर टेक दी एलिमिनेटिंग नॉन ट्रांसफॉर्मेंट, और सिलेक्टेबल मार्कर वाले ही आपके पैराग्राफ से ली हुई है। Question number 77 directly from NCERT, page number 199, biotechnology जाकर चेक कर सकते हो। वेस्टर्न घाट में लार्ज नंबर ऑफ प्लांट और एनिमल हैं जो कि कहीं और नहीं पाए जाते, सो इसको किस टर्म से आप लोग डिफाइन करोगे, तो आपको पता होना चाहिए कि किस चीज की बात हो रही है। सो यहां पर देखो NCERT में एक स्टेटमेंट है एंडेमिज्म। ओके, सो यहां पर क्या है, species confined to a region not found anywhere else. Okay, not found anywhere else, same आपका क्वेश्चन, सेम आपकी NCERT की लाइन, एंडेमिज्म बोल रखा है, एंडेमिक स्पीसीज ने कहा जाएगा। Question number 78, page number 266, ecology, direct question from NCERT. Question number 79, इनमें से कौन सी चीज करेक्ट है ओजोन के बारे में, यानी हमारे चैनल के बारे में एक प्यारा सा आर्टिकल है आपका। स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन जो है इसे आप गुड ओजोन बोलते हो, बैड ओजोन आप लोग बोलते हो ट्रोपोस्फेरिक को। ओके, और स्ट्रेटोस्फेयर वाली जो है वो हमें यूवी रेज से या फिर हार्मफुल रेडिएशन से बचाती है। तो स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन हमें हार्मफुल रेडिएशन से बचाती है, ये तो करेक्ट हो गया। ट्रोपोस्फेरिक ओजोन गुड नहीं बैड होता है। स्ट्रेटोस्फेयर जो आपका ओजोन रहता है वो बैड नहीं गुड होता है। ट्रोपोस्फेयर हमें प्रोटेक्ट नहीं करता बल्कि स्ट्रेटोस्फेयर करता है। सारी की सारी स्टेटमेंट इस आर्टिकल में गिवन है, page number 282, ecology, direct question. Okay okay, exploration of molecular genetic and species level diversity, novel products of economic importance is known as. अब लोग सोचेंगे यार ये आउट ऑफ NCERT है क्योंकि हमने ऐसा कुछ नहीं सुना हुआ। देखो मेरे भाई, यहां पर क्या बात कर रखी है, exploration of molecular genetic and species level diversity for novel products and economic importance, यानी आपकी यू नो प्रॉस्पेरिटी के लिए, आपकी ग्रोथ के लिए, आपके समाज की भलाई के लिए या फिर बिजनेस के लिए कुछ भी अगर आप नया बनाते हो और उसे एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हो तो इसे आप क्या बोलोगे? क्या आप इसे बायोपिरेसी बोलोगे? कॉमन सेंस से सोचो, बायोपिरेसी क्या होता है? किसी और के काम पे अपना नाम लगा देना। तो बायोपिरेसी तो हम पढ़ चुके हैं बायोटेक्नोलॉजी में, <clears throat> ये तो आपका नहीं हो सकता। बायो एनर्जेटिक्स, बायो एनर्जेटिक्स हम लोग मेटाबॉलिज्म में पढ़ते हैं, यानी कि आपकी बॉडी के अंदर जो थर्मोडायनेमिक्स होती है केमिकल रिएक्शन की, उसे आप बायो एनर्जेटिक्स बोलते हो। NCERT में एक जगह बायो एनर्जेटिक्स वर्ड यूज हुआ है, मुझे सर्च करके बताना कहां पे है, क्योंकि बायो एनर्जेटिक्स जब आपने बोला, आपको जब भी ऐसा बोला जाता है NCERT में ब्रैकेट में लिखा होता है this you will learn in higher classes, वहां पर बायो एनर्जेटिक्स का नाम एक जगह पर आया हुआ है कि ये आप आगे चल के बायो एनर्जेटिक्स में पढ़ोगे, या तो शायद एंजाइम्स में आया हुआ है या बायोमोलिक्यूल्स में आया हुआ है, बेसिकली उसी पर्टिकुलर आर्टिकल में, लेकिन ये वर्ड आया हुआ है, नहीं भी आया हुआ है, बायो एनर्जेटिक्स आपको साफ साफ पता है इस चीज का प्रोडक्ट और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस से कुछ खास लेना देना नहीं है, आप लोग इसे एलिमिनेट कर सकते थे। बायो रिमीडिएशन, रिमीडिएशन का क्या मतलब होता है? किसी चीज को भगाना, यानी आपको अगर एनवायरनमेंट से CO2 भगानी है या फिर आपको वाटर से फ्लोराइड आयन भगाना है तो आप बायो रिमीडिएशन उसे बोलते हो, किसी बैक्टीरिया का या किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म का यूज करते हुए। और बायो प्रोस्पेक्टिंग, इंग्लिश थी यार ये, नॉर्मल मैंने यहां पर लिखा है, इंग्लिश का क्वेश्चन था, ये बायोलॉजी का था ही नहीं। प्रोस्पेक्ट करने का मतलब क्या रहता है? एक्सप्लोर करना। क्वेश्चन में ये डायरेक्टली आपका एक्सप्लोरेशन दे रखा है यार, या तो किसी चीज को एक्सप्लोर करना या फिर सर्च करना या फिर इंस्पेक्ट करना या फिर किसी चीज से एंटिसिपेट करना, कुछ कोई भी अगर आप यहां पर लेके चलते हो डेफिनेशन, आपको एक ही चीज एक्सप्लोर से डायरेक्टली काउंट होती है कि आपको चीजों को क्या करना है, चेक करना है, आपको चीजों पे रिसर्च करनी है। तो बायो प्रोस्पेक्टिंग आई थिंक आप लोग आसानी से डायरेक्टली अगर आप लोग बेसिकली इंग्लिश का यूज करते हैं आप लोग निकाल सकते थे। So this question could be easily done in the form of elimination. So आप में से कोई बच्चा जिसकी इंग्लिश थोड़ी ठीक है वो इसे डायरेक्टली कर सकता था, क्योंकि ये क्वेश्चन बायो का था ही नहीं, ये क्वेश्चन इंग्लिश का था, इसलिए मैंने ऊपर इंग्लिश मार्क किया। लेकिन सिंस ये NCERT में आपका बहुत अच्छे तरीके से नहीं गिवन है, मैं इसे आउट ऑफ NCERT कंसिडर करूंगा सिर्फ आपकी खुशी के लिए। अदरवाइज अगर you know मैं जनरली बता रहा हूं, अगर मैं ये पेपर दे रहा होता मैं इन तीनों ऑप्शन को आसानी से एलिमिनेट कर सकता था। नॉट अभी, अगर मैं ट्वेल्थ में भी दे रहा होता तो भी बायो प्रोस्पेक्टिंग निकालना कोई बड़ी बात नहीं होती, क्योंकि इन तीनों को आपको यहां पर एलिमिनेट करना है। ये तीनों स्टेटमेंट आपने पढ़ रखी है। ओके, सो ये आपका इंग्लिश का क्वेश्चन था। सो, वैसे ये कॉमन सेंस है, तो अभी तक आपके दो क्वेश्चन आए हैं कॉमन सेंस के, एक तो हेपेटाइटिस बी वाला, एड्स और हेपेटाइटिस बी वाला। ओके, एड्स का तो आपका गिवन है NCERT में, हेपेटाइटिस बी वाला आप लोग कर सकते थे अगर आपको बेसिक नॉलेज है तो, और एक ये वाला जो कि आप बेसिक अपनी इंग्लिश नॉलेज से कर सकते थे। कहने को आप इन्हें आउट ऑफ NCERT बोलोगे, लेकिन अकॉर्डिंग टू मी ये दोनों ही दोनों क्वेश्चन सॉल्व होने लायक थे अभी तक। लेकिन still 78 questions are directly from NCERT, directly from NCERT बचे हुए क्वेश्चन आपके कॉमन सेंस से हो जाते हैं।
अभी देखो यार फटाफट। Which of the following is an innovative remedy for plastic weight, uh, waste? Ahmad Khan साहब का एक आर्टिकल दिया हुआ है, पूरी की पूरी केस स्टडी दी हुई है, पॉलीब्लेंड पे इन्होंने काम किया था। ये आपका डायरेक्टली इकोलॉजी में गिवन है, page number 279, question number 81, direct from NCERT। Between which of okay, between which among the following the relationship is not an example of commensalism, यानी इनमें से कॉमेंसलिज्म का कौन सा एग्जांपल नहीं है। कॉमेंसलिज्म का पूरा आर्टिकल मैंने आपकी नजरों के सामने रख दिया है। ऑर्किड एपीफाइट की तरह जब ग्रो करता है तो वो कॉमेंसलिज्म का एक एग्जांपल है, तो ये वाला तो हो गया। ओके, उसके बाद अगर आप देखोगे कि cattle ergot and grazing cattle जो है ये आपका कॉमेंसलिज्म का एग्जांपल हो गया। इसके नीचे आता है आपका sea anemone with the clown fish, तो ये भी आपका हो गया। बचा जो आपका वो नहीं है कॉमेंसलिज्म का, जाहिर सी बात है, एलिमिनेट कर दो। तीन आपके कॉमेंसलिज्म के हैं तो चौथा नहीं है, खत्म। 236। क्वेश्चन नंबर 83, अब काफी लोग बोलते हैं यार ये क्वेश्चन नहीं दिया हुआ है, ये क्वेश्चन नहीं दिया हुआ है। In agricultural field it is liberally irrigated for prolong time, तो इसमें क्या होगा, इसमें क्या हो जाएगा? पहली बात तो इसके कुछ लिंक्स जो हैं पास्ट क्वेश्चन पेपर में, उसको भी अगर आप भूल जाओ तो ये वाली जो एक्सप्लेनेशन है ये मैंने कहां से निकाली है, ये मैंने कहां से निकाली है सुनकर आप लोग शॉक हो जाओगे, इसीलिए मैंने यहां पर मार्क किया है। It's a special question, ये बच्चों के लिए एक बोनस है। और तुम लोग सोचोगे नहीं यार हमारे लिए तो कहां बोनस है, ये तो NCERT से नहीं है। मेरे भाई ये क्वेश्चन NCERT से है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि ये सेवेंथ क्लास की NCERT से है। So this is a question that has been asked from seventh class science NCERT कि अगर आप किसी भी चीज को बहुत ज्यादा इरिगेट करते हो या पानी अगर बहुत ज्यादा अगर आप डाल देते हो तो सॉल्ट ऊपर आ जाते हैं। काफी बार आपने देखा होगा सफेद सफेद कलर के आपको सॉल्ट जमे हुए दिखाई देंगे। Due to the liberal irrigation आपका सैलिनिटी वहां पर बढ़ जाती है और वाटर लॉगिंग करके आपकी इलेवेंथ क्लास की NCERT में भी मिनरल न्यूट्रिशन में इसका जिक्र किया गया है, वाटर लॉगिंग का नाम यहां पर रखा गया है। सो ये क्वेश्चन आपका आउट ऑफ NCERT कंसिडर नहीं किया जाना चाहिए क्योंकि आपका NCERT से ही है, क्योंकि इसके लिंक्स आपके NCERT में है। आप लोग डायरेक्टली यहां से रेफरेंस पढ़ सकते हो, आई हैव गिवन देयर, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लो या फिर किताब में कहीं नोट कर लो। But this was really a special question क्योंकि बच्चों वाला क्वेश्चन था सिर्फ आपकी नॉलेज चेक करने के लिए, और वहीं पर काफी लोगों ने सही कर दिया। जाहिर सी बात है क्वेश्चन में कुछ था नहीं प्रैक्टिकली, बस हाँ लोग देख के डर गए होंगे कि हाँ यार आउट ऑफ सिलेबस आ गया, लेकिन था कुछ नहीं। Which of the following statements about methanogen is not correct? Methanogen पे ऑलरेडी एक क्वेश्चन आ गया, match the following, halophiles, thermoacidophiles, methanogens हमने वहां पर किया था। सो यहां पर सिर्फ देखो मिथेनोजन के बारे में सारी की सारी चीजें यहां पर दी हुई हैं कि ये बायोगैस बनाता है, बायोगैस बनाता है भाई, ये आपका मीथेन गैस रिलीज करता है, तो जाहिर सी बात है मीथेन रिलीज करता है। र्यूमन में पाया जाता है, हाँ भाई र्यूमन में पाया जाता है या गट में पाया जाता है, सही बात है। एरोबिकली ग्रो करता है, ये कहीं पर नहीं लिखा हुआ है, तो आप इसे डायरेक्टली एलिमिनेट कर सकते हो। ये तीन तो आप श्योर हो कि इसमें है, चौथी को एलिमिनेट कर दो। पेज नंबर आपका 19, बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन से डायरेक्ट उठाया हुआ क्वेश्चन। 85, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन कुछ नहीं आ सकता। मूंग बीन में येलो मोज़ेक वायरस क्या क्या करता है, तो म्यूटेशनल ब्रीडिंग होती है आपके, you know यहां पर बेसिकली आपको दिया हुआ है येलो मोज़ेक वायरस के रिस्पेक्ट में।
Okay, in the moong bean. So सारे के सारे वर्ड हैं, मूंग बीन भी यहां पर है, येलो मोज़ेक वायरस भी यहां पर है, म्यूटेशनल ब्रीडिंग भी यहां पर है। अब भी, अब भी भाई नहीं कर पाओगे, पाउडरी मिल्ड्यू भी यहां पर है। चार चीजें थी, तीन आपको क्वेश्चन में दी हैं, चौथी आंसर में पूछिए, कौन सी बड़ी बात हो गई यार। पेज नंबर 174 जाके चेक कर लेना। कोका एल्कलॉइड, अब इसमें मैं कुछ डेप्थ में नहीं जाऊंगा यार, नाम में ही है कोका, सो यही कोका उठा के यहां पे रखना था। एरिथ्रोजाइलिम कोका से आपका एक्सट्रैक्ट किया जाता है। Page number 159 human health and disease alcohol abuse वाले टॉपिक से उठाया हुआ क्वेश्चन है। 87, among the following pair of microbes which of the which both microbes can be used as biofertilizer। तो बायोफर्टिलाइजर का पूरा जो NCERT आर्टिकल है वो आपके समक्ष है। यहां पर राइजोबियम का एग्जांपल है, एजोस्पाइरिलम का है, अजोटोबैक्टर का है, साइनोबैक्टीरिया का है, एनाबिना नॉस्टॉक ऑसिलेटोरिया का है। यहां पर किन्हीं भी दो का पेयर जो बिल्कुल ठीक है उसे कर दो। एस्परगिलस क्या आपके नीचे दिया हुआ है? नहीं दिया हुआ। राइजोबियम दिया हुआ है लेकिन राइजोपस नहीं दिया हुआ है, ये आपका, आपका फंगस में दिया हुआ है। साइनोबैक्टीरिया एंड राइजोबियम ये दोनों यहां पर आते हैं, राइजोबियम ये रहा, साइनोबैक्टीरिया ये रहा, तो ये दोनों पेयर आपके बिल्कुल ठीक हो गए। एस्परजिलस आपका नहीं दिया हुआ है यहां पर, साइनोबैक्टीरिया दिया हुआ है। तो सबसे करेक्ट आपका ऑप्शन नंबर 3 हो गया। इस NCERT आर्टिकल में से आपको ये वर्ड कैप्चर करना था और ये वर्ड कैप्चर करना था, आपका क्वेश्चन हो जाता। पेज नंबर 188 पे डायरेक्टली गिवन है। पेज नंबर, अ, 198 पे आपका एटी एट्थ क्वेश्चन, इनमें से कौन कौन से स्टेटमेंट ठीक है? आपको चारों की चारों जो स्टेटमेंट है वो नीचे मैंने यहां पर लिख दी हैं, तो आप उनमें से जाकर देख सकते हो। डीएनए फ्रेगमेंट नेगेटिवली चार्ज होते हैं, सो ये मूव टुवर्ड एनोड करते हैं, एनोड से मूव करना स्टार्ट नहीं करते। Okay, so loaded on the gel towards anode terminal, ये बात आपकी गलत हो जाएगी, एनोड की तरफ जाएंगे, एनोड पे लोड नहीं होंगे। स्मॉलर द फ्रेगमेंट, बहुत तेज तरीके से वो भागेगा, जाहिर सी बात है। Smaller the size of the fragment more the distance it will travel, ये बात NCERT में है। सेपरेट या रिजॉल्व करने की जो टेंडेंसी रहती है अकॉर्डिंग टू साइज, ये सीविंग इफेक्ट की होती है, यानी सीविंग इफेक्ट मतलब परसेंटेज यहां पर मैटर करती है जेल की, यानी कि सीविंग इफेक्ट में जेल की कंसंट्रेशन मैटर करती है, यहां पर डज नॉट मैटर बोला गया है, तो ये स्टेटमेंट आपकी गलत हो गई। और डीएनए को आप लोग यूवी रेडिएशन से एक्सपोज करके इथिडियम ब्रोमाइड से ट्रीट करके ही देख सकते हैं, ये भी आपका यहां पर दिया हुआ है, यूवी रेडिएशन से एक्सपोज करना पड़ेगा। ओके, सो यहां पर आप लोग डायरेक्टली ऑप्शंस को क्लिक कर सकते हो और आप पेज नंबर 198 से सारे ऑप्शंस मार्क कर सकते हो। Question number 89, enzyme catalysing the removal of nucleotide from end of DNA, specific position पर कौन काटता है? एंडोन्यूक्लियस, और एंड पे कौन काटता है? एक्सोन्यूक्लियस। आपका दिया भी हुआ है कि exonuclease remove nucleotide from the end of DNA, page number 196 आपका बायोटेक्नोलॉजी का क्वेश्चन है। पेज नंबर 90, आरएनए इंटरफेरेंस में क्या यूज किया जाता है? इनमें से डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, ये मैंने पूरा आरएनए इंटरफेरेंस का आर्टिकल ही यहां पर उठा रखा है, इसमें डबल स्ट्रैंडेड आरएनए यूज किया जाता है, पहला ही ऑप्शन है, पेज नंबर 209 पे जाओगे मिल जाएगा।
अब हम बात करते हैं डिस्कशन की। अब हम बात करते हैं कि एक्चुअली हमने इस लेसन से क्या सीखा। पूरा का पूरा पेपर मैंने आपको विद NCERT रेफरेंस अगर डिकोड करके दिखाया तो उस बात में सच्चाई है, उस बात में बिल्कुल भी दो राय नहीं है। यहां पर अगर आप देखें out of the 90 questions that you have done till now, आपका एक जो क्वेश्चन था उसमें हेपेटाइटिस बी के सिम्टम्स के बारे में जो पूछा हुआ था, ये अगर आप में कॉमन थोड़ा सा आपने पढ़ा हुआ होता तो आप इसे कर लेते। और इस ऑप्शन में से एक ऑप्शन जो था इस पूरे क्वेश्चन में एचआईवी वाला या एड्स वाला, वो आपका ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में गिवन है, तो आधा क्वेश्चन आप लोग इस NCERT से कर सकते थे, लेकिन ओवरऑल नहीं कर पाते, तो इस क्वेश्चन को मैं आउट ऑफ NCERT कंसिडर करूंगा। इसके अलावा एक और क्वेश्चन है जो आप NCERT से बाहर कंसिडर कर सकते हैं, जो हमने बीच में देखा था, ओके, जो था आपका बायो प्रोस्पेक्टिंग। और बायो प्रोस्पेक्टिंग आप अपनी इंग्लिश की नॉलेज को यूटिलाइज करके कर सकते थे, तो ये वाला तो शायद आप ना भी कर पाते, लेकिन कॉमन सेंस से आप ये वाला कर लेते। तो हम अलग अलग कैटेगरी बनाते हैं। पहली कैटेगरी है कि NCERT से डायरेक्ट क्वेश्चन कितने आए। NCERT से डायरेक्ट क्वेश्चन आए आपके 90 में से 88, सिर्फ इन दो क्वेश्चन को छोड़ के। 88 का मतलब आपके 360 नंबर में से कितने बन जाते हैं अगर आप दोनों क्वेश्चन छोड़ के भी आ गए या दोनों क्वेश्चन गलत भी करके आ गए तो भी 350 नंबर का पेपर, 350 से 352 नंबर का पेपर आपका NCERT से था। ये वाला जो क्वेश्चन आपका इंग्लिश का था बायो प्रोस्पेक्टिंग वाला, इसमें आप दो ऑप्शंस को एलिमिनेट भी कर सकते थे, you know basically आप तीन को भी कर सकते थे अगर आप बायो एनर्जेटिक्स से थोड़ा सा कूल है तो, यानी कि अगर आपकी इंग्लिश ठीक है तो आप यहां पर कितने मार सकते थे, आप लोग 356 नंबर मार सकते थे। और अगर आपने हेपेटाइटिस बी के बारे में थोड़ा भी पढ़ा हुआ है, थोड़ी बहुत नॉलेज होती है, हेपेटाइटिस बी बहुत कॉमन डिजीज है, बहुत उत्पात मचाया था इसने, और अगर आपको कॉमन नॉलेज है, यानी सिर्फ अगर आप NCERT ना पढ़ के थोड़ा बहुत भी बाहर का देखते हैं तो आप 360 नंबर क्रैक कर लेते हैं। अब वर्स्ट से वर्स्ट केस देखो कि आप 350 तो हदाल केस में मार रहे हो, मतलब समझ लो आपने कुछ भी नहीं पढ़ा, सिर्फ NCERT को आपने पढ़ा और कंसेप्चुअलाइज कर लिया, यानी आपने सिर्फ रटा नहीं है, आपने कंसेप्चुअलाइज कर लिया, या फिर सिर्फ समझ लो रटा भी मैंने आपको एक एक वर्ड NCERT से आता हुआ दिखाया है, यानी 340 नंबर तो आपके यार कहीं नहीं गए। ज्यादा से ज्यादा वर्स्ट टू वर्स्ट सिनेरियो क्या हो जाएगा कि इस बार समझ लो तीन क्वेश्चन और बाहर आ जाएंगे, 350 नंबर का पेपर आया था समझ लो, मतलब कि आपके समझ लो 5 6 7 8 क्वेश्चन अगर बाहर से आ जाएंगे तो भी आपका एटलीस्ट यार 330 नंबर तो आप लोग, इतना तो आपको कॉन्फिडेंस होना चाहिए, इतना तो मैं आपको गारंटी कह रहा हूं कि आपके आ जाएंगे, क्योंकि 352 नंबर का पेपर यार NCERT से मैंने आपको एक एक चीज दिखाई है, जो आप बोलते थे आउट ऑफ NCERT, वो भी मैंने आपको करके दिखाया है कि वो आउट ऑफ NCERT नहीं था, वो सिर्फ चैप्टर आपके शफल करके बना रखे थे। बहुत मेहनत लगी है यार इस वीडियो को बनाने में, क्योंकि मैं चाहता था कि आप लोगों को पता लगे कि आप अच्छी NCERT अगर पढ़ते हो आप लोग जेन्युइनली 350 नंबर मार सकते हो। सो यार बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाई करो, बहुत ज्यादा मेहनत लगी है कसम से, आंखों में बहुत ज्यादा पेन हो रखी थी तब भी मैंने ये वीडियो बनाई, और मैंने इसके अलावा कोई काम नहीं किया है, जिस चीज के लिए मुझे सैलरी मिलती है मैंने वो काम भी नहीं किया फिलहाल, क्योंकि ये मेरे लिए एक बहुत ही अच्छी और एक डायनामिक वीडियो थी जिसमें मैं दिल से काम करना चाहता था।
अगर आपको ऐसा लगता है कि यार ये बंदा डिजर्व करता है कुछ बेहतर, अपने दोस्तों के साथ एटलीस्ट इस वीडियो को शेयर करो, क्योंकि उनके लिए वैसे भी इंपॉर्टेंट होने वाली है if is preparing for NEET. और अगर आप भेजते हो तो यार कंटेंट भी मेरा कोई उतना खराब नहीं है, you all appreciate my content, और शक्ल से मैं इतना खूबसूरत नहीं हूं तो जाहिर सी बात है तुम मेरा कंटेंट देखकर इस चैनल पे आए हो। सो, अगर मतलब तुम लोग अप्रिशिएट करते हो, क्योंकि बहुत स्लो ग्रोथ है फिलहाल चैनल की, I I really appreciate if you know just will share this video to any of the social media handle. अगर आपकी वजह से पांच पांच छह छह बच्चे भी अगर आप गैदर करके लाते हो चैनल पे, तो मेरे लिए एक बहुत बड़ी चीज़ हो जाएगी। और वो जो मोटिवेशन आएगा उसके बाद, क्योंकि अगर मैं आप लोगों के लिए इतना कर रहा हूँ, ज़्यादा बच्चे आएंगे तो उनके लिए मैं और ज़्यादा बेहतर अटेम्प्ट करना स्टार्ट कर दूंगा। 352 is really a big score, जो कि सिर्फ और सिर्फ NCERT से आ सकता है। ये बात मैंने प्रूव करी है। जो लोग सिर्फ एंड में ये देखने आए थे कि कितने नंबर का पेपर NCERT से आया है, आई रिकमेंड यू गाइज, आपको जरा सा भी शक है आप लोग NCERT का एक एक रेफरेंस चेक कर सकते हैं। मैंने पेज नंबर के साथ डाला है, कहीं पे भी कोई गलती नहीं है। गलती हो भाई बाकायदा गाली बक दो नीचे, कोई टेंशन नहीं है, लेकिन ये वीडियो बिल्कुल ऑथेंटिक है, आप लोग जाकर चेक कर सकते हो, क्योंकि पेज नंबर का रेफरेंस इसलिए मैंने बिल्कुल सेफ तरीके से बनाई है जिससे स्टूडेंट को बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो। क्योंकि मेरे जितनी NCERT अगर आप ढूंढोगे तो आपके चार पांच दिन वेस्ट हो जाएंगे, क्योंकि इन पूरे दो दिनों में कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो आसानी से मिल जाते हैं, जो हमें पता है, हम लोग पढ़ाते हैं। सो, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे जो मैं चाहता था कि मैं NCERT में ढूंढूं, तो मैंने पूरी NCERT को स्कैन किया इलेवंथ और ट्वेल्थ क्लास की, और बहुत बेहतर तरीके से उसे पढ़ा, जिससे कि मैं एक एक वर्ड को कैप्चर कर सकूं। और उसी के बाद मुझे ये इंटर रिलेटेड क्वेश्चन जो थे, जैसे कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावरिंग प्लांट में जो आपका पपाया वाला क्वेश्चन था वो रिप्रोडक्शन ऑर्गेनिजम्स में मिला, तो ये सारी चीजें मैं तब जाके बहुत अच्छे तरीके से क्लैरिफाई कर पाया विद पेज नंबर रेफरेंसेस, क्योंकि डायरेक्टली एग्जाम्पल तो हमें ही पता है, लेकिन पेज नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर आपकी संतुष्टि के लिए। सो गाइज प्लीज इस वीडियो को शेयर कीजिए, अपने दोस्तों तक पहुंचाइए, धमाल मचा दीजिए यार, इस वीडियो में उत्पात मचना चाहिए बहुत भयंकर तरीके से। And if you want to take unacademy plus subscription, अगर आप मुझसे लाइव पढ़ना चाहते हैं तो आप विपिन नाम का कोड यूज कर सकते हैं, क्योंकि मैं एक ऑथर हूं, तो मेरी किताब जब आएगी इस महीने तो मैं आपको उसकी स्पेसिमेन कॉपी भी गिफ्ट में प्रोवाइड कर दूंगा और टेन परसेंट डिस्काउंट तो आपको मिल ही जाएगा। सो आप unacademy पर भी मुझे ज्वाइन कर सकते हैं और आप मुझसे पूरी साल पढ़ाई कर सकते हैं NEET 2021, 2020, 2022 के लिए। Alright, thank you so much guys, lots of love and I will catch you in the next video.